और हम लोग यहाँ पर शुरू करेंगे सबसे पहले फर्स्ट स्लाइड के साथ। फर्स्ट स्लाइड पे पहले मैं आपको बता दूं कि हम लोग आज के टॉपिक में क्या-क्या डिस्कशन करने वाले हैं, क्या-क्या आज की क्लास में आपको पढ़ने को, सीखने को आपको यहाँ पर मिलने वाला है। आज की क्लास में बेसिकली हम लोग डिस्कशन करने वाले हैं RBI की हिस्ट्री, कि कैसे RBI का स्टैब्लिशमेंट होता है, RBI का इतिहास क्या है, उसके बारे में हम लोग डिस्कशन करेंगे। RBI का कंप्लीट स्टैब्लिशमेंट, कैसे उसकी स्थापना हुई, सारी चीज़ें। देन RBI का मैनेजमेंट कैसे काम करता है, उसके बारे में भी आप सभी के साथ डिस्कशन किया जाएगा। देन RBI की पावर्स, RBI के फंक्शंस और RBI की सब्सिडरीज, यानी कि RBI से रिलेटेड ए टू जेड हर चीज़ का डिस्कशन आज के सेशन में आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। स्थापना से लेकर RBI के फंक्शंस तक सारी चीज़ों का डिस्कशन होगा। ओके एवरीवन, आगे बढ़ने से पहले तो ये तो रहा कि आज हम लोग क्या-क्या डिस्कशन यहाँ पर करने वाले हैं। आगे बढ़ने से पहले आप सभी से मेरा एक सवाल, क्या आपको पता है कि RBI के पहले ऐसे गवर्नर जो कि अब तक RBI के गवर्नर तो रहे हैं और वो पहले देश के प्राइम मिनिस्टर भी थे जो कि RBI के गवर्नर थे, मतलब who is the only prime minister अभी तक who was also the governor of RBI, यानी कि अब आगे चल के वो देश के प्रधानमंत्री बने, लेकिन एक वक्त वो RBI के गवर्नर भी थे। इकलौते ऐसे देश के प्रधानमंत्री कौन हैं जो कि RBI के गवर्नर और फिर प्रधानमंत्री भी बने थे? अगर आपको इसका जवाब पता है तो अच्छी बात है, नहीं पता है तो इसका आंसर आपको सेशन के दौरान ही देखने को मिल जाएगा। कोशिश करो प्रिया, इस क्लास को लाइव ही वॉच आउट करो, ठीक है, कोशिश करो। बाकी अदर सेशन अगर लाइनअप है सेम टाइमिंग पे तो आप उनको ऑफलाइन मोड में देख लो, लेकिन इस क्लास को लाइव ही ज्वाइन करो क्योंकि इससे आपको बहुत बेनिफिट मिलेगा। कंसेप्ट प्लस एमसीक्यूज, यानी कि कंसेप्ट्स के साथ साथ कंसेप्ट्स को क्लियर करने के लिए क्विज भी आपको सेशन में बीच-बीच में देखने को मिलेगा। तो ये शख्सियत कौन है या ये प्राइम मिनिस्टर कौन है, ये आपको सेशन के दौरान पता चल जाएगा। सो डोंट टेक टेंशन। शुरुआत करते हैं RBI की, और RBI के टॉपिक की शुरुआत होती है RBI की परिभाषा के साथ, RBI की डेफिनेशन के साथ। RBI यानी कि reserve bank of India. तो शार मैं डिस्कस करूंगा कि वो फोर्टीन्थ गवर्नर थे या फिफ्टींथ गवर्नर थे। Don't take tension, right? Okay, अभी हम लोग शुरुआत करेंगे, अभी वो वाला टॉपिक आएगा तो मैं वहां पर आपको बताऊंगा कि वो RBI के गवर्नर कौन थे जो कि आगे चल के देश के प्राइम मिनिस्टर भी बने थे। सबसे पहले कि RBI क्या है। RBI हमारे देश का सेंट्रल बैंक है, हिंदी में कहूं तो केंद्रीय बैंक है, राइट। तो RBI क्या है, सबसे पहले यहां से करेंगे सेशन के डिस्कशन की शुरुआत। RBI क्या है? RBI हमारे देश का सेंट्रल बैंक है। जिस तरीके से RBI हमारे देश का सेंट्रल बैंक है, ठीक उसी प्रकार दुनिया के दूसरे देशों में भी उस देश का एक सेंट्रल बैंक होता है। Priyanka ji good evening, welcome.
दूसरे देशों में भी सेंट्रल बैंक होता है। फॉर एग्जाम्पल अगर RBI हमारे देश का सेंट्रल बैंक है, सेंट्रल बैंक का मतलब हो जाता है केंद्रीय बैंक, यानी कि हमारे देश के बैंकिंग सिस्टम का केंद्र RBI है। इसका मतलब यह है कि हमारे देश के पूरे के पूरे बैंकिंग सिस्टम को कंट्रोल और रेगुलेट करने का काम RBI का है। जो देश का सेंट्रल बैंक होगा वही उस देश के बैंकिंग और फाइनेंशियल सिस्टम को कंट्रोल और रेगुलेट करेगा। क्लियर है मेरी बात? जैसे कि अगर हम बात करें, अगर आपको नहीं समझ में आया तो आप इसे ऐसे समझिए कि जैसे हमारी जो फैमिली होती है, हमारा जो परिवार होता है, परिवार के जो मुखिया होते हैं, हेड होते हैं, ठीक है, तो RBI की पोजीशन कुछ वैसी ही है। जैसे कि मेरे परिवार में मेरे पिता हैं तो पापा की ही ज़्यादा चलती है, राइट। तो आपकी फैमिली में ऐसा हो सकता है कि पापा की ज़्यादा चलती हो, सब कोई पापा से ही डरता हो, पापा का डिसीज़न सर्वमान्य होता हो, लेकिन कई बार मम्मी भी घर की मुखिया होती हैं जिनसे पापा भी डरते हैं, है ना, कि हम मम्मी के पास जाते हैं, मम्मी मम्मी आईफोन दिला दो, मम्मी कहती है हमसे मांगने से क्या होता है, पापा से डिमांड करो। और जब हम पापा के पास जाते हैं और जैसे ही हम उनके सामने अपनी डिमांड रखते हैं, एक थप्पड़ आता है और सारी बात वहीं पर ख़त्म हो जाती है। यानी कि परिवार में एक ऐसा व्यक्ति होता है, एक ऐसा लीडर होता है, एक ऐसा मुखिया होता है जो कि परिवार के सभी महत्वपूर्ण डिसीज़न लेता है, ठीक है। तो हम कहते हैं कि हमारे परिवार का केंद्र हमारे पिता हैं या हमारी मदर है। ठीक उसी प्रकार हमारे देश का जो बैंकिंग सिस्टम है उसका केंद्र RBI है। किस बैंक को स्टैब्लिश किया जाए, किस बैंक को बैंकिंग के लिए लाइसेंस दिया जाए, किस एंटिटी को बैंक के लिए लाइसेंस मिलेगा, किस बैंक को या किस बैंक का लाइसेंस छीनना है, किस बैंक पर पेनल्टी लगानी है, भारत के बैंकिंग सिस्टम को और कैसे कंट्रोल और रेगुलेट कर सकते हैं, इन सब पर जो डिस्कशन होता है या इन सब के लिए जो रूल्स एंड रेगुलेशंस बनाता है वो उस देश का सेंट्रल बैंक होता है। हमारे देश का सेंट्रल बैंक है RBI. मैं आपसे जानना चाहूँगा कि इसी तरह जो हमारा पड़ोसी देश है चाइना, चाइना के सेंट्रल बैंक का नाम क्या है और हमारा पड़ोसी देश एक और है जिसका नाम है पाकिस्तान, जिसे हमसे काफ़ी प्रेम रहता है हमेशा, ठीक है। तो पाकिस्तान और चाइना के सेंट्रल बैंक्स के नेम क्या हैं, फटाफट से मुझे कमेंट सेक्शन में लिखकर बता दीजिएगा। तुषार सिंह अपनी आ, अपनी हिस्ट्री बयां कर रहे हैं कि सर हमारे साथ ऐसा नहीं है, ठीक है, ओके। RBI की अगर हम बात यहाँ पर करें तो RBI की स्थापना कब हुई थी? अप्रैल मंथ 1935 RBI आपका यहाँ पर स्टैब्लिश होता है। तारीख अगर कभी भी कोई आपसे पूछता है कि किस तारीख को RBI की स्थापना हुई थी तो आंसर आपके यहाँ पर बनेगा फर्स्ट अप्रैल 1935। RBI आपका यहाँ पर क्या हुआ था? स्टैब्लिश हुआ था। और RBI की स्थापना हमारे देश में एक कानून के माध्यम से हुई थी, एक एक्ट के माध्यम से हुई थी। उस एक्ट का नाम है reserve bank of India act 1934। कई बार ये क्वेश्चन आपसे यहाँ पर पूछेगा कि RBI की स्थापना किस कानून के माध्यम से हुई है, तो कानून का नाम है reserve bank of India act 1934।
और जब RBI को एस्टेब्लिश किया गया तो उसकी कैपिटल थी, उसकी पूंजी थी। तो RBI की स्थापना के लिए कितनी पूंजी आपकी यहाँ पर लगाई गई, कितनी कैपिटल यहाँ पर इंक्लूड की गई, तो पाँच करोड़ रुपए की कैपिटल इंक्लूड की गई on the recommendations of the Hilton Young commission. ये एक कमेटी का नाम है, ठीक है, हिल्टन यंग कमीशन या हिल्टन यंग आयोग। ये एक कमेटी थी, हिल्टन यंग नाम के एक ब्रिटिशर की अध्यक्षता में एक कमेटी बनाई जाती है। कमेटी अपनी रिपोर्ट पेश करती है 1926 में, और उस रिपोर्ट में कमेटी का ये कहना होता है कि हमें देश में बैंकिंग सेक्टर के डेवलपमेंट के लिए एक सेंट्रल बैंक बनाना होगा। तो किस कमेटी की सिफारिशों के आधार पर RBI की स्थापना हुई? Answer is very simple, Hilton Young commission 1926। और इनकी रिकमेंडेशन पर कानून बनता है, एक्ट बनता है। एक्ट का नाम है RBI एक्ट 1934, और इस कानून के माध्यम से RBI की स्थापना होती है फर्स्ट अप्रैल 1935 में। सारी चीजें यहां तक क्लियर हैं? Then give me a big big thumbs up कि हाँ सर यहां तक सारी चीजें क्लियर हैं। देन एक बार सभी लोग, कम्युनिटी नहीं कमेटी, हिल्टन यंग कमेटी, समिति, एक समिति, समिति की सिफारिश कि आखिर भारत के बैंकिंग सेक्टर को और कैसे बेहतर बना सकते हैं, उसके लिए कमेटी बनाई गई थी, राइट। चाइना के सेंट्रल बैंक का नाम आपका बनता है People's Bank of China, People's Bank of China, People's Bank of China, ये चाइना के सेंट्रल बैंक का नाम है। पाकिस्तान के सेंट्रल बैंक का नाम है State Bank of Pakistan, State Bank of Pakistan, ये पाकिस्तान के सेंट्रल बैंक का नाम है। हमारे देश के सेंट्रल बैंक का नाम है Reserve Bank of India. Clear है? नचिकेत मोर कमेटी अलग मैटर से रिलेटेड है तुषार, यहां पर आंसर बनेगा। हाँ वो कमेटी भी है लेकिन वो यहां से रिलेट नहीं करेगी। क्लियर है मेरी बात? पीपल्स बैंक ऑफ चाइना, ये चाइना के सेंट्रल बैंक का नाम है। आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ने से पहले एक क्वेश्चन जो ये चेक करेगा कि आपकी नॉलेज कितनी है, तो शुरू हो जाइए। आपके सामने एक पॉपअप आएगा क्वेश्चन का, क्विज का, आपको आंसर करना है। फटाफट से आंसर कीजिए, फिर हम इस पर चर्चा करेंगे। The Reserve Bank of India और RBI was nationalised in which year, यानी कि reserve bank of India का जो राष्ट्रीयकरण है, नेशनलाइजेशन है, वो किस ईयर में हुआ था? 1947 में, 1948 में, 49 में, 50 में और 1951 में। सभी लोग इसका आंसर पॉपअप पर ही देंगे, यानी कि कोई भी चैट पर इसका आंसर नहीं लिखेगा। सभी को आंसर टिक करना है, मतलब कि ऑप्शन सिलेक्ट करना है जो पॉपअप आपके सामने ओपन हुआ है, राइट। RBI ने भी पाकिस्तान के लिए सेंट्रल बैंक के तौर पर काम किया है, बिल्कुल सही कहा आपने।
1948, 1948 तक, भारत की आज़ादी के एक साल बाद तक RBI ने पाकिस्तान के सेंट्रल बैंक के तौर पर काम किया है, क्योंकि तब तक पाकिस्तान का अपना खुद का सेंट्रल बैंक नहीं बना था। तो कभी भी एग्जाम में क्वेश्चन बने कि पाकिस्तान के लिए RBI ने कब तक सेंट्रल बैंक के तौर पर काम किया है, सिंपल इसका आंसर बनता है 1948 तक, 1948 तक। अभी भी 8 लोगों ने सही जवाब नहीं दिया है, 8 लोगों ने जवाब ही नहीं दिया है, सही या गलत तो बात अलग है। अभी भी 8 लोगों ने, 7 लोगों ने क्वेश्चन का आंसर नहीं दिया है। सभी लोग क्वेश्चन का आंसर करेंगे जो आपको समझ में आता है, सही या गलत। हाँ, 1948 है, बिल्कुल सही है। 5 लोगों ने अभी तक इस क्वेश्चन का आंसर नहीं किया है। फटाफट से आंसर कीजिएगा, सही या गलत, बट कीजिए, जो आपको लगता है वो आंसर कीजिएगा। नेशनलाइजेशन ऑफ RBI, RBI का नेशनलाइजेशन कब हुआ था? सिंपल सा क्वेश्चन, करेक्ट आंसर यहां पर आपका बनेगा इस क्वेश्चन का, वो रहेगा आपका option number C, 1949 is the right answer here. देखिए RBI के लिए हिल्टन यंग कमेटी आपकी बनती है 1926 में, राइट। कमेटी की रिकमेंडेशन पर RBI एक्ट आपका यहाँ पर पास होता है 1934 में। 1934 के एक्ट के अकॉर्डिंग RBI स्टैब्लिश होता है 1935 में, करेक्ट है। स्टैब्लिशमेंट के बाद जब भारत को इंडिपेंडेंस मिल जाती है, आज़ादी मिल जाती है, तो आज़ादी के बाद 1949 में RBI नेशनलाइज हो जाता है। नेशनलाइज होने का मतलब है कि पूरी तरीके से जो RBI है वो RBI भारत सरकार के अधीन हो जाता है। नेशनलाइजेशन के through majority share holding RBI में किसकी हो जाती है? भारत सरकार की। और करंट सिनेरियो में बात करें तो 100 आउट ऑफ 100% जो शेयर होल्डिंग है RBI की कैपिटल में वो किसकी है? भारत सरकार की है, याद रखिएगा। एग्जैक्टली आपको अगर डेट यहाँ पर याद रखनी है तो आंसर रहेगा 1 जनवरी, फर्स्ट जनवरी 1949 RBI वाज नेशनलाइज्ड। 1 जनवरी 1949 को RBI आपका नेशनलाइज हुआ था। क्लियर है सभी को? Then say yes and give me a big thumbs up कि हाँ सर सारी चीज़ें ओके हैं, और जल्दी से फटाफट से यस लिखकर कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा सभी लोग। आगे बात करते हैं, तो RBI का नेशनलाइजेशन कब हुआ था? RBI का नेशनलाइजेशन आपका यहाँ पर हुआ था फर्स्ट जनवरी 1949। अगर एग्जैक्टली आपसे डेट यहाँ पर पूछ ली जाती है, तारीख आपसे यहाँ पर पूछ ली जाती है, तो आंसर बनेगा फर्स्ट जनवरी 1949 RBI आपका नेशनलाइज हो जाता है। क्लियर है? ओके देन आगे बात करते हैं। अगला क्वेश्चन, इस क्वेश्चन का आंसर भी दीजिएगा फटाफट, फिर हम लोग आगे बात करेंगे। Okay, the Reserve Bank of India और RBI was originally headquartered at. RBI जब स्टैब्लिश हुआ इन इनिशियल फेज, शुरुआत में जब RBI की स्थापना हुई 1935 में, तो उस वक्त RBI का हेडक्वार्टर कहां पर लोकेटेड था? In Kolkata, in Mumbai, in New Delhi, Chennai और नन ऑफ these. आपके सामने जो पॉपअप ओपन हुआ है उस पर आपको करेक्ट ऑप्शन टिक करना है। चलिए इसका आंसर दीजिएगा। अभी भी आ, लगभग सभी लोगों ने आंसर दे दिया है, क्या बात है। 4 लोगों ने गलत जवाब दिया है।
ये तो पूरा नेट ले जाता है। नहीं, मैं आपको ऑप्शन बता देता हूँ कि आपको यहाँ पर किस तरीके से आप इसकी जो वीडियो क्वालिटी है वो कम कर सकते हैं, ठीक है। चलिए, कोलकाता या कलकत्ता बात एक ही है करिश्मा, क्योंकि यहाँ पर कोलकाता और कलकत्ता अलग-अलग ऑप्शन नहीं दिए हैं, ठीक है। तो कलकत्ता कहाँ है? कलकत्ता आज का कोलकाता ही उस समय का कलकत्ता था, ठीक है। हाँ, नीचे सेटिंग है, ठीक है, आपको नीचे की तरफ सेटिंग वाला ऑप्शन मिल जाएगा जहाँ से आप अपना जो रेजोल्यूशन है वो कम कर सकते हैं। यस, जहाँ पर आपको एक नीचे आपको एक सेटिंग वाला ऑप्शन दिख रहा होगा, है ना, वहाँ पर जाकर ऑटो या फिर अलग-अलग जो क्वालिटी है वो आप सिलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो आपको ऐसा सेटिंग वाला ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा। इस तरीके का एक ऑप्शन नीचे आपको यहाँ पर नजर आ रहा होगा सेटिंग का, इस तरीके से दिख रहा है सभी को। उस पर क्लिक करके आप ऑटो कर सकते हैं या फिर जो भी लो क्वालिटी है वो आप यहाँ पर सेट कर सकते हैं। हो गया सर, ओके वेल डन। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर की बात करें तो यहाँ पर करेक्ट आंसर इस क्वेश्चन का क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर यहाँ पर रहेगा कलकत्ता या कोलकाता। याद रखिएगा जब RBI 1935 में आपका यहाँ पर इस, इसको याद करने का तरीका देख लीजिएगा। 1935 में RBI जब स्टैब्लिश हुआ तो शुरुआती स्तर पर जो कोलकाता सिटी थी या जो कलकत्ता शहर आपका यहाँ पर था वो मुंबई से ज़्यादा डेवलप था। आपको पता है कि भारत की पहली राजधानी भी कलकत्ता ही थी। पहले भारत की जो कैपिटल थी दिल्ली से पहले वो कलकत्ता ही थी, राइट? क्लियर है मेरी बात? ठीक है। तो इसीलिए आपको याद होगा कि Bank of Hindustan was the India's first bank, याद है सभी को? बैंक ऑफ हिंदुस्तान हिंदुस्तान का सबसे पहला बैंक था। कब स्टैब्लिश किया गया था? 1770 में आपको यहाँ पर स्टैब्लिश किया गया था। तो जब इसे 1770 में स्टैब्लिश किया गया था तो किस सिटी में स्टैब्लिश किया गया था? इसे भी आपका कोलकाता शहर या कलकत्ता सिटी में ही स्टैब्लिश किया गया था, क्योंकि ये आपकी एक पोर्ट सिटी थी, बंदरगाह शहर, पोर्ट है ना, और ये उस समय काफ़ी पॉपुलर था। बंदरगाह से अच्छा खासा व्यापार होता था यूरोपियन कंट्रीज से। दैट्स वाई ये एक रीज़न था कि उस समय भारत का जो सबसे बड़ा व्यापारिक हब हुआ करता था वो कलकत्ता हुआ करता था। 1911 में अनाउंसमेंट होता है कि अब भारत की राजधानी कलकत्ता से क्या हो जाएगी, दिल्ली हो जाएगी, न्यू दिल्ली हो जाएगी। कब ये अनाउंसमेंट हुआ था? जॉर्ज पंचम के दरबार में हुआ था, 1911 में हुआ था। दैट्स वाई कि उस समय जो भी बड़े-बड़े ऑर्गेनाइजेशन, बड़े-बड़े बैंक्स या बड़े-बड़े इंस्टीट्यूशंस, आपको याद होगा जब LIC ADO का पेपर हम लोगों ने डिस्कशन किया था और उसके सेशंस हम लोगों ने डिस्कस किए थे, तो मैंने आपको बताया था कि हिंदुस्तान की सबसे पहली इंश्योरेंस कंपनी भी आपकी कलकत्ता में ही इस्टेब्लिश हुई थी। ये भी मैंने आप सभी से डिस्कशन किया था। क्लियर है मेरी बात? उस कंपनी का नाम मुझे फटाफट से कमेंट सेक्शन में लिखकर बताएगा कि भारत की सबसे पहली इंश्योरेंस कंपनी आपकी यहाँ पर कौन थी, फटाफट से कमेंट सेक्शन में। आगे बढ़ते हैं और बात आगे करेंगे RBI के मैनेजमेंट की। अभी तक हम लोगों ने RBI की हिस्ट्री के बारे में डिस्कशन यहाँ पर कर लिया है।
ठीक है, RBI की हिस्ट्री क्या थी, RBI का इतिहास क्या था, RBI की स्थापना कैसे हुई, अब RBI का मैनेजमेंट कैसे काम करता है। यहाँ पर आप जो तस्वीर देख रहे हैं ये RBI के वर्तमान गवर्नर शक्तिकांत दास जी की तस्वीर है और यहाँ पर ये RBI का लोगो आप सभी के सामने है। एक सवाल यहाँ पर और बनता है कि RBI के लोगो में जो एनिमल आपको यहाँ पर देखने को मिलता है वो एनिमल कौन सा एनिमल है? उसमें लायन, टाइगर, चीता या फिर पैंथर, किस एनिमल की तस्वीर हमें RBI के लोगो में देखने को मिलती है? फटाफट से मुझे कमेंट सेक्शन में लिखकर बताइएगा। और ये जो बिल्डिंग अभी आपने यहाँ पर देखी, ये बिल्डिंग RBI का हेड ऑफिस आपकी यहाँ पर बनती है। ये शानदार बिल्डिंग RBI का हेड ऑफिस ही है। तो चलिए आगे का डिस्कशन हम लोग यहाँ पर करेंगे। The executive head of the RBI is called the governor. जैसे कि हम सभी जानते हैं कि हमारे घर में हमारे पिता हमारे मुखिया होते हैं, हमारे हेड होते हैं, राइट। तो ठीक इसी तरीके से इतना बड़ा ऑर्गेनाइजेशन है यानी कि RBI, reserve bank of India, तो कहीं ना कहीं RBI का जो कंप्लीट मैनेजमेंट है उसका एक लीडर भी है। जैसे कि हमारे देश का एक लीडर है, प्रधानमंत्री देश को लीड करते हैं, ठीक उसी प्रकार यहाँ पर भी एक लीडर है। मैनेजमेंट का जो लीडर होता है उसे हम यहाँ पर कहते हैं RBI का एग्जीक्यूटिव हेड और इनको कॉमनली हम कहते हैं RBI का गवर्नर। तो RBI के गवर्नर के पास सबसे ज़्यादा शक्तियाँ होती हैं, ठीक है। ये नंबर वन पोजीशन पर रैंक की अगर बात करें और इनके साथ चार आपके होते हैं डिप्टी गवर्नर्स। एक होता है गवर्नर और चार होते हैं डिप्टी गवर्नर्स, यानी कि गवर्नर की मदद के लिए चार आपके डिप्टी गवर्नर्स होते हैं। इसके अलावा अदर एग्जीक्यूटिव ऑफिसर्स होते हैं। केवल यही लोग मिलकर RBI को रन नहीं करते, यही मिलकर RBI के लिए पॉलिसीज नहीं बनाते। RBI के governor, deputy governor, other executive officers सब मिलकर RBI का मैनेजमेंट बनते हैं और यही मैनेजमेंट कमेटी RBI को रन करती है। क्लियर है सभी को मेरी बात? Then say yes, say yes everyone कि हाँ सर यहाँ तक सारी चीज़ें क्लियर है। यहाँ पर जो तस्वीर में आपको गवर्नर नजर आ रहे हैं शक्तिकांत दास जी, ये RBI के 25वें गवर्नर हैं। अगर मैं संख्या की बात करूं कि जब से RBI स्टैब्लिश हुआ है तब से लेकर अब तक टोटल कितने RBI गवर्नर आपके यहाँ पर अपॉइंट हो चुके हैं, तो ये 25वें RBI गवर्नर है। नाम है इनका शक्तिकांत दास जी, राइट, क्लियर है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट स्लाइड की तरफ। RBI के मैनेजमेंट की बात करें तो जैसा कि हमने अभी लास्ट वीडियो में देखा कि शक्तिकांत दास जी RBI के 25वें गवर्नर आपके यहाँ पर बनते हैं, ट्वेंटी फिफ्थ गवर्नर आपके यहाँ पर बनते हैं। ये इंपॉर्टेंट आपके लिए यहाँ पर बन जाता है। सर मॉनेटरी पॉलिसी आई थी ना सर, क्या क्या चेंज हुआ? डोंट टेक टेंशन, अभी आगे हम लोग इस पर चर्चा करेंगे। तो चार अभी हम लोग मॉनेटरी पॉलिसी का डिटेल डिस्कशन भी करेंगे। अभी तो हम लोग RBI का टॉपिक डिस्कस कर रहे हैं, आगे के लेक्चर्स में हम लोग मॉनेटरी पॉलिसी का डिस्कशन करेंगे कि एग्जैक्टली मॉनेटरी पॉलिसी होती क्या है, bank rate, repo rate, reverse repo rate, CRR, SLR exactly क्या होते हैं।
Direct instruments of monetary policy और indirect instruments of monetary policy, इन सब के बारे में करेंगे डिटेल में डिस्कशन। और उसी दौरान मैं आपको बता दूंगा कि जो लेटेस्ट मॉनेटरी पॉलिसी है उसके रेट्स क्या हैं। क्लियर है मेरी बात? गवर्नर का कार्यकाल जो आपके यहाँ पर होता है three plus one plus one, मतलब कि मिनिमम तीन साल के लिए उनको यहाँ पर अपॉइंट किया जाता है, ठीक है। फिर उनको यहाँ पर अगले एक एक साल के लिए फिर अपॉइंट किया जा सकता है। तो अभी हम लोग इस पर भी चर्चा करेंगे। तो RBI के वर्तमान जो गवर्नर आपके यहाँ पर हैं वो है पच्चीसवें गवर्नर, ये बनते हैं आपके शक्तिकांत दास जी, ठीक है। आगे बात करते हैं। यहाँ पर जो तारीख, यहाँ पर जो गवर्नर्स हैं वो सभी डिप्टी गवर्नर्स आपके यहाँ पर बनते हैं। ध्यान से सुनिएगा, ये सभी आपके यहाँ पर डिप्टी गवर्नर्स हैं, ठीक है। डिप्टी गवर्नर्स का कार्यकाल भी तीन साल का मिनिमम होता है, फिर उन्हें एक एक साल का एक्सटेंशन दिया जा सकता है, मतलब तीन साल बाद सरकार चाहे तो अगले एक साल के लिए फिर से उनको दोबारा से रीअपॉइंट कर सकती है, उसके बाद भी अगर चाहे तो दोबारा से रीअपॉइंट कर सकती है, ऐसा किया जा सकता है। करंट डिप्टी गवर्नर्स की बात करें तो करंट डिप्टी गवर्नर्स में सबसे पहले आते हैं टी रविशंकर, ठीक है। तीन मई 2021 से लेकर अभी तक ये RBI के डिप्टी गवर्नर बने हुए हैं। मैक्सिमम चार ही RBI के डिप्टी गवर्नर हो सकते हैं, चार से ज़्यादा RBI के डिप्टी गवर्नर नहीं हो सकते। According to the RBI act, Reserve Bank of India act अधिनियम 1934 के तहत, Reserve Bank of India Act 1934 के तहत मैक्सिमम चार ही डिप्टी गवर्नर्स हो सकते हैं, उससे ज़्यादा नहीं। हाँ, ऐसा हो सकता है कि किसी समय कोई पोस्ट आपकी वैकेंट रहे, मतलब कि इनका कार्यकाल खत्म हो जाए या फिर ये पद अपना छोड़ दें या कुछ ऐसी घटना हो जाए कि वो पद पर ना रहें, तो ये सीटें चार की जगह तीन या तीन की जगह दो भी हो सकती हैं, लेकिन मैक्सिमम फोर से ज़्यादा RBI के डिप्टी गवर्नर्स नहीं हो सकते हैं। सेकंड RBI के डिप्टी गवर्नर हैं श्री एम राजेश्वर राव, ठीक है, दस, ठीक है, 2020 में ये आपके यहाँ पर अपॉइंट हुए थे, ठीक है, और अभी भी RBI के डिप्टी गवर्नर हैं। एमडी पात्रा या फिर माइकल डी पात्रा, ठीक है, माइकल देवव्रत पात्रा इनका पूरा नाम है। पहले इन्हें 15 जनवरी 2020 में अपॉइंट किया गया था, कार्यकाल इनका खत्म हो गया था 14 जनवरी 2023, तीन साल पूरे होते ही, लेकिन वापस से इनको यहाँ पर रीअपॉइंट कर दिया गया, यानी कि भारत सरकार चाहे तो तीन साल बाद इनको यहाँ पर वापस से, मतलब तीन साल कंप्लीट होने के बाद अगले एक साल का एक्सटेंशन दे सकती है। एक साल पूरा होने के बाद सरकार चाहे तो दोबारा से एक्सटेंशन भी दे सकती है, ठीक है। एम के जैन, ठीक है, ठीक है, महेश कुमार जैन इनका पूरा नाम है, ये भी एक्सटेंशन ले चुके हैं 2018 टू 19, 19 टू 20, 20 टू 21, तीन साल का कार्यकाल ये रहा। फिर 2021 में इनको यहाँ पर क्या किया गया, एक्सटेंशन दिया गया और अभी रिसेंटली वापस से एक्सटेंशन दिया गया। तो ये हैं आपके चारों के चार डिप्टी गवर्नर्स। अब हम बात यहाँ पर करेंगे RBI के फर्स्ट गवर्नर की, यानी कि फर्स्ट गवर्नर।
of RBI, first governor of RBI, ठीक है। ट्वेंटी फिफ्थ गवर्नर तो शक्तिकांत दास जी हैं, लेकिन RBI के first governor. RBI founded in 1935, RBI की स्थापना 1935 में हुई थी। तो 1935 से लेकर 1937 तक, 1935 टू 1937 हमारा देश आज़ाद नहीं हुआ था, हम इंडिपेंडेंट नहीं हुए थे, हम आज़ाद नहीं हुए थे, ब्रिटिश हुकूमत हम पर थी। तो इस दौरान आ, अंग्रेज़ ही भारत के क्या रहे, गवर्नर रहे। तो sir Osborne Smith, sir Osborne Smith, sir Osborne Smith नाम के अंग्रेज 1935 से 1937 तक RBI के गवर्नर रहे। उसके बाद 1937 में भी, 1937 से लेकर 1943 तक भी RBI के गवर्नर एक ब्रिटिशर ही थे, उनका नाम था sir James Taylor. Sir James Taylor, ये भी RBI के गवर्नर ही आपके यहाँ पर थे। Second governor of RBI James Taylor, first governor of RBI sir Osborne Smith. उसके बाद RBI के थर्ड गवर्नर यहाँ पर बनते हैं 1943 में देश में, ठीक है। आज़ादी की लहर जोरों शोरों से चल रही थी, तो 1943 से लेकर 1949 तक जब तक भारत को आज़ादी मिली, इस कार्यकाल के दौरान सी डी देशमुख यानी कि चिंतामन द्वारिकानाथ देशमुख, सी डी देशमुख जी का पूरा नाम चिंतामन द्वारिकानाथ देशमुख या फिर सी डी देशमुख, ये RBI के तीसरे गवर्नर थे, बट ये RBI के फर्स्ट गवर्नर थे, फर्स्ट इंडियन गवर्नर थे। तो first Indian governor of RBI C D Deshmukh, Chintaman Dwarikanath Deshmukh from 1943 to 1949, who was the first RBI governor 1935 to 1937. Sir Osborne Smith was the first RBI governor, and who was the second RBI governor? Then your answer is James Taylor for 1937 to 1943. जब भारत को आज़ादी मिली 1947 में, 1947 में, उस वक्त RBI के गवर्नर कौन थे? 1947 15 अगस्त की तारीख है, देश को आज़ादी मिली, आज़ाद भारत का पहला सूर्योदय होता है। जवाहरलाल नेहरू जी ने देश को संबोधित किया, यानी कि उस वक्त हिंदुस्तान के RBI के पहले गवर्नर कौन थे? तो चिंतामन द्वारिकानाथ देशमुख। इनके माथे से चिंता की लकीरें हटी और ये आज़ाद भारत के पहले RBI गवर्नर बन जाते हैं। यहाँ तक सारी चीज़ें क्लियर रही हो देन से यस एवरीवन की यस सर, यहाँ तक सारी चीज़ें क्लियर हैं। एक बार फटाफट से यस लिखकर बताइएगा। सी डी देशमुख साहब के नाम पर अभी हाल ही में किस राज्य सरकार ने अपने राज्य की राजधानी के एक प्रमुख रेलवे स्टेशन का नाम इनके नाम पर नामकरण करने का फैसला किया है? फटाफट से कमेंट सेक्शन में लिखकर बताइएगा। हम बात यहां पर कर रहे हैं किस स्टेट गवर्नमेंट की? महाराष्ट्र स्टेट गवर्नमेंट की। राजधानी बनती है मुंबई, मुंबई का स्टेशन आपका बनता है Mumbai church gate railway station, बहुत ही पॉपुलर रेलवे स्टेशन है, बहुत ही पुराना रेलवे स्टेशन है। अब उस चर्च गेट रेलवे स्टेशन को सी डी देशमुख स्टेशन के नाम से आपका यहाँ पर जाना जाएगा। क्लियर है सभी को?
ओके देन अगला क्वेश्चन आप सभी के सामने ये रहा। आराम से क्वेश्चन को रीड कीजिएगा, पॉपअप आपके सामने आएगा, सभी को वहां पर आंसर करना है। Who was the first Indian governor of the RBI? अब तो सिंपल सा क्वेश्चन है, मुझे नहीं लगता कि जितने भी लोग यहाँ पर सेशन में लाइव हैं सभी में से कोई भी स्टूडेंट इस क्वेश्चन को गलत करेगा। बहुत ही इजी क्वेश्चन, फटाफट से आंसर दीजिएगा। RBI के पहले भारतीय governor, first Indian governor of RBI, इससे आसान क्वेश्चन आपको मिलेगा ही नहीं देखने को। फटाफट से आंसर यहाँ पर कीजिएगा सभी लोग, पॉपअप पर क्लिक कीजिए और सभी लोग आंसर कर दीजिएगा। और आई थिंक सभी का आंसर यहाँ पर करेक्ट होना चाहिए। एक स्टूडेंट ने फिर भी यहाँ पर आंसर गलत कर दिया है भाई, इसमें भी कोई डाउट है? First Indian governor of RBI, अरे आप लोग फिर कंफ्यूज हो रहे हैं। यहाँ पर क्या लिखा है? First Indian governor, first governor नहीं। अगर क्वेश्चन में यह पूछा जाता फर्स्ट गवर्नर तो हमारा आंसर होता ऑसबॉर्न स्मिथ, लेकिन पूछा गया पहले भारतीय, ऑसबॉर्न स्मिथ इंडियन नहीं थे, ठीक है, फर्स्ट इंडियन थे सी डी देशमुख। अभी अभी मैंने आप सभी को बताया पांच लोगों ने क्वेश्चन का जवाब गलत दिया है। सर गलत हो गया, प्रियसी फिर भी गलत हो गया। जल्दीबाजी में सभी ने वो भारतीय यानी कि इंडियन नाम नहीं देखा। चलिए अब बात यहाँ पर करते हैं पावर्स ऑफ RBI की, RBI की शक्तियों की। हम सभी जानते हैं कि RBI हमारे देश का सेंट्रल बैंक है, तो RBI के पास कौन-कौन सी ऐसी शक्तियां हैं, पावर्स हैं, ठीक है, और जिनके बल पर वो भारतीय बैंकों को कंट्रोल करता है, रेगुलेट करता है। तो चलिए उस पर डिस्कशन कर लेते हैं, राइट। बात करते हैं RBI की। देखिए RBI को उसकी शक्तियां मिलती हैं RBI एक्ट 1934 से, क्योंकि ये कानून है। एक्ट क्या है? एक्ट मतलब अधिनियम, कानून, ठीक है, जो कि पार्लियामेंट से इस एक्ट को पास किया गया है, इस अधिनियम को देश की संसद से पास किया गया है। तो RBI एक्ट 1934 और दूसरा कानून है बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट 1949। ये दो कानून आपके यहाँ पर बनते हैं जिनसे RBI को उसकी शक्तियां मिलती हैं, उसकी पावर्स मिलती हैं। Have given the RBI wide powers of supervision and control over commercial banks relating to। तो बेसिकली RBI दो कानूनों से, reserve bank of India act 1934 और बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट 1949, इन दो कानूनों से RBI को बहुत सारी वाइड पावर्स मिलती हैं, बहुत सारी शक्तियां मिलती हैं, जिससे भारतीय बैंकों पर सुपरविजन, निगरानी रख सकता है और उनको कंट्रोल कर सकता है, उनको नियंत्रित आपके यहाँ पर कर सकता है। तो ये दो कानून और इन दोनों ही कानूनों के ईयर्स आपको यहाँ पर याद रखने हैं कि किन किन ईयर्स में कौन सा कानून आपके यहाँ पर पास हुआ था, ठीक है। अगले, अगला डिस्कशन करने से पहले इस क्वेश्चन का आंसर फटाफट से दीजिएगा। हम सभी जानते हैं कि मॉनेटरी पॉलिसी को रिव्यू करना और मॉनेटरी पॉलि-, मॉनेटरी पॉलिसी का अपडेट देना यह RBI का काम है। तो क्वेश्चन आपका यहाँ पर यह है कि Monetary Policy Committee constituted by the government of India for deciding the critical indicators in bi monthly monetary policy consist of how many members. RBI की ही होती है Monetary Policy Committee.
RBI हर दो महीनों में एक बार मॉनेटरी पॉलिसी का रिव्यू करता है। तो क्वेश्चन आपका यहाँ पर यह है कि RBI की Monetary Policy Committee में टोटल मेंबर्स की संख्या कितनी होती है? दो, तीन, चार, पाँच या फिर छः। RBI की Monetary Policy Committee में मेंबर्स की कुल संख्या कितनी होती है? फटाफट से बताइएगा। नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग मॉनेटरी पॉलिसी, आगे के लेक्चर्स में हम लोग मॉनेटरी पॉलिसी के बारे में भी डिटेल में डिस्कशन करेंगे, वहाँ पर भी और डिटेल में चर्चा होगी, लेकिन उससे पहले आपको बता रहे हैं इसका सही जवाब यहाँ पर क्या होगा। सात लोगों ने गलत जवाब दिया है, आठ लोगों ने गलत जवाब दिया है, पांच लोगों ने अभी तक कोई जवाब नहीं दिया है। यहां पर पूछा यह गया है कि Monetary Policy Committee constituted by the government of India for deciding the critical indicators in the bi monthly monetary policy consist of the members. यहां पर मेंबर्स की संख्या कितनी होती है, संख्या आपसे यहां पर पूछी गई है। तो टोटल मेंबर्स की संख्या सिक्स होती है, है ना। Monetary Policy Committee में मेंबर्स की संख्या टोटल छः होती है, जिनमें से तीन मेंबर होते हैं RBI की तरफ से, और इन तीन मेंबर्स में RBI के गवर्नर भी आपके यहाँ पर शामिल होते हैं, और बाकी के रिमेनिंग तीन मेंबर्स होते हैं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से, यानी कि भारत सरकार की तरफ से। तो Monetary Policy Committee में मेंबर्स की टोटल संख्या होती है सिक्स। क्लियर है? Monetary Policy Committee को इंडिया में कब लागू किया गया था, या ये वाला कॉन्सेप्ट इंडिया में लागू हुआ था 2016 में, 2016 में, जिसके अकॉर्डिंग हर दो महीने में यानी कि बाई मंथली मॉनेटरी पॉलिसी के अपडेट्स आपके रिलीज होते हैं। Bi monthly repo rate, reverse repo rate, CRR, SLR, इनको रिव्यू किया जा सकता है, रिव्यू किया जाता है। बदलाव हो भी सकता है और नहीं भी। रिव्यू करने का मतलब ये नहीं है कि हर हाल में मॉनेटरी पॉलिसी के रेट्स बदलेंगे ही, ठीक है। रिव्यू करने पर अगर ज़रूरत पड़ती है, महंगाई बहुत ज़्यादा है, तो ऐसी कंडीशन में मॉनेटरी पॉलिसी के रेट्स को बढ़ाया जाता है। महंगाई बहुत कम है, रिसेशन के आसार लग रहे हैं, आर्थिक मंदी की तरफ अर्थव्यवस्था जा रही है, तो ऐसी कंडीशन में मॉनेटरी पॉलिसी के रेट्स को घटाया जाता है। क्लियर है मेरी बात? ओके then आगे बात करते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट की। अगला इंपॉर्टेंट पॉइंट चलिए डिस्कशन करना शुरू करते हैं। अगर आपके मन में अभी भी डाउट है कि RBI के लोगों में ये जो एनिमल आपको यहाँ पर नजर आता है, ये एनिमल कौन सा एनिमल होता है, तो याद रखिएगा मेरी ज़रूरी बातें। दोनों चीज़ें आपको यहाँ पर इंपॉर्टेंट हैं, दोनों चीज़ों याद रखना है कि आज़ादी से पहले जब हम अंग्रेज़ों के गुलाम हुआ करते थे तो उस समय इस RBI के लोगों में, क्योंकि RBI का एस्टेब्लिशमेंट कब हुआ था 1935 में, राइट, तो उस समय तो हम इंडिपेंडेंट या इंडिपेंडेंस हमें मिली नहीं थी। तो जब हम अंग्रेज़ों के गुलाम थे तब RBI के लोगों में लायन यानी कि शेर का चिन्ह या शेर की तस्वीर होती थी। आज़ादी के बाद जब हम इंडिपेंडेंट हुए तो हमारे देश का जो नेशनल एनिमल बनता है रॉयल बंगाल टाइगर, तो रॉयल बंगाल टाइगर या टाइगर की तस्वीर फिर आपको RBI के लोगों में देखने को मिलेगी। पीछे की तरफ आपको पाम ट्री देखने को मिलेगा। तो आज़ादी से पहले लायन था और उसके बाद रॉयल बंगाल टाइगर इसमें आपका शामिल किया गया। क्लियर है सभी को? Then से यस।
चलिए अब बात कर लेते हैं RBI के पावर्स की कि RBI के पास कौन-कौन सी प्रमुख शक्तियां हैं, जैसे कि बैंकों को लाइसेंस देना या फिर उनकी स्थापना के लिए उनको अप्रूवल देना, ये RBI का काम है। बिना RBI के अप्रूवल के भारत में कोई भी बैंक, कोई भी नई एंटिटी, कोई भी नई कंपनी अपना बैंकिंग कारोबार शुरू नहीं कर सकती। बात समझ में आ रही है? बैंकिंग कारोबार शुरू करने के लिए उस एंटिटी को, उस कंपनी को भारत में RBI से लाइसेंस लेना पड़ेगा, उसके बाद ही वो भारत में बिजनेस कर सकता है, बैंकिंग बिजनेस कर सकता है। 2015 में, 2015 में दो बैंकों को लाइसेंस दिया गया था, बंधन बैंक, लेटेस्ट की बात कर रहा हूं, बंधन बैंक और आईडीएफसी बैंक। तो आपको क्या लगता है कि जब 2015 में देश में दो नए बैंकों को लाइसेंस जारी किया गया, बंधन बैंक और आईडीएफसी फर्स्ट बैंक, तो इनको लाइसेंस किसने दिया? RBI ने दिया। बिना RBI के अप्रूवल के कोई भी कंपनी भारत में बैंकिंग बिजनेस रन नहीं कर सकती। साथ ही साथ ब्रांच एक्सपेंशन भी, मतलब अगर कोई बैंक अपना अपनी ब्रांचेस बढ़ाना चाहती है, किसी शहर के अंदर अपनी नई 10 ब्रांचेस ओपन करना चाहती है, 20 ब्रांचेस ओपन करना चाहती है, या पूरे देश के अंदर 100 नई ब्रांचेस ओपन करना चाहती है, तो उसके लिए अप्रूवल तो लेनी पड़ेगी RBI से। तो ये पावर्स भी हैं, ठीक है। बैंकिंग सिस्टम को कंट्रोल और रेगुलेट करना करने का काम RBI का है, राइट। दैट्स वाई कि management and the methods of working, यानी कि हमारे देश में बैंक किस तरीके से काम करेंगे, उनका मैनेजमेंट कैसे होगा। हाँ प्राइवेट, हाँ दोनों ही बैंक प्राइवेट हैं करिश्मा, दोनों ही बैंक, बंधन बैंक और आईडीएफसी फर्स्ट बैंक दोनों ही प्राइवेट बैंक है, ठीक है। तो हमारे देश में चाहे प्राइवेट बैंक हो, सरकारी बैंक हो, सभी बैंकों के काम करने का तरीका, management system, methods of working, ये RBI के दिशा निर्देशों के आधार पर होता है। RBI ही उन्हें गाइड करता है। कई बार क्या होता है कि कुछ बैंक फाइनेंशियली बड़े वीक हो जाते हैं, बड़े कमज़ोर हो जाते हैं। जैसे कि आपने अभी अभी अमेरिका का एक एग्जाम्पल सुना होगा, सिलिकॉन वैली बैंक का एग्जाम्पल सुना होगा। कुछ समय पहले हमारे देश में एक बैंक है, Yes bank, private sector bank है, उसके भी हालात बड़े ख़राब हो गए थे। तो कई बार देश में ऐसी सिचुएशन आती है कि बैंकों को या बैंक के फाइनेंशियली वीक हो जाते हैं, बहुत घाटे में होते हैं, दिवालिया होने की कंडीशन आ जाती है। तो ऐसी कंडीशन में RBI के अप्रूवल से उस बैंक को किसी दूसरे बैंक के साथ मर्ज कर दिया जाता है, उसके कस्टमर्स को दूसरे बैंक को ट्रांसफ़र कर दिया जाता है, उनकी असेट्स को दूसरे बैंक के साथ ट्रांसफ़र कर दिया जाता है। और आपने इससे पहले भी कई बार सुना भी होगा, 1993 में एक बैंक था जिसका नाम था न्यू बैंक ऑफ इंडिया, उसे पीएनबी के साथ मर्ज कर दिया गया था। सर बैंक ओपन करने के लिए कितनी मनी होनी चाहिए? अगर हम करंट सिनेरियो की बात करें तो अभी मिनिमम पेड अप कैपिटल करीब 500 करोड़ रुपई है, इतना मिनिमम होना चाहिए कमर्शियल बैंक्स के लिए, ठीक है।
रिकंस्ट्रक्शन एंड लिक्विडेशन, देखो हर बार मर्जर का जो ऑप्शन है वो काम नहीं करता। ऐसा नहीं कि कोई बैंक वीक हुआ तो उठाकर उसे किसी दूसरे बैंक के साथ मर्ज कर दिया जाए। कई बार उनके हालात इतने ख़राब होते हैं कि कोई भी दूसरा बैंक उस वीक बैंक के साथ मर्ज होने के लिए तैयार नहीं होता। तो फिर RBI कोशिश करता है कि रिकंस्ट्रक्शन किया जाए, मतलब इस बैंक को कुछ पूंजी दी जाए, कुछ कैपिटल दी जाए जिससे वापस से खड़ा हो सके। यस बैंक के साथ यही हुआ, SBI ने उसे काफ़ी बड़ी मात्रा में कैपिटल प्रोवाइड करी, 49% उसका एक्विजिशन किया, रिकंस्ट्रक्ट किया, RBI ने भी हेल्प करी तो वह वापस से खड़ा हो गया, ठीक है। लेकिन कई बार बैंक असफल होने की बिल्कुल कगार पर पहुंच जाते हैं, तो फिर उस बैंक का लाइसेंस कैंसिल कर देना और उस बैंक को अपना कारोबार बंद करने के लिए अप्रूवल दे देना, ये अंतिम फैसला होता है RBI का। तो ये फैसला भी कौन करता है? RBI ही ये फैसला करता है। क्लियर है मेरी बात? सभी को मेरी बात क्लियर है? अभी तक के लेक्चर में हम लोगों ने क्या-क्या डिस्कशन किया है? अभी तक के लेक्चर में हम लोगों ने जो डिस्कशन किया है वो ये कि अभी तक के लेक्चर में क्या-क्या डिस्कशन हो चुका है। चलिए आगे बढ़ने से पहले इस क्वेश्चन का पहले आंसर दीजिए फटाफट, फिर हम आगे की बात यहाँ पर करेंगे। अभी तक के लेक्चर में हमने ये जाना और समझा कि RBI की स्थापना कैसे हुई, RBI की स्थापना के लिए किस कमेटी ने रिकमेंडेशन दी, कौन-कौन से एक्ट लागू हुए, RBI कब नेशनलाइज हुआ, RBI का वर्किंग सिस्टम क्या है, उसका मैनेजमेंट कैसे वर्क करता है, Monetary Policy Committee के मेंबर कितने हैं, RBI के गवर्नर, पहले गवर्नर कौन थे, सेकंड गवर्नर कौन थे, and who was the third governor of RBI, इन सब का इतिहास हमने डिस्कस किया है। मुझे बताएं यहाँ पर सही जवाब। Who works as the RBI's agent at places where RBI doesn't have an office. हम सभी जानते हैं कि RBI हमारे देश के बैंकिंग सिस्टम को कंट्रोल और रेगुलेट करता है, और RBI कंट्रोल और रेगुलेट करने के लिए RBI के भारत में अलग-अलग लोकेशंस पर बहुत सारे ऑफिसेस भी हैं। लेकिन उन लोकेशंस पर क्या होता है या कैसे RBI दूसरे बैंकों को कंट्रोल करता है जिन लोकेशंस पर RBI का हेडक्वार्टर नहीं है। तो आपको यहाँ पर बताना है कि जिन एरियाज़ में या जिन सिटीज़ में RBI का ऑफिस नहीं है, उन शहरों में, उन डिस्ट्रिक्ट्स में या उन एरियाज़ में RBI बैंकों पर कंट्रोल करने के लिए किस बैंक की मदद लेता है या कौन सा बैंक RBI के एजेंट के तौर पर काम करता है। SBI, Oriental Bank of Commerce, Ministry of Finance काम करती है, PNB करता है, नन ऑफ these. फटाफट से बताएगा। तीन लोगों ने अभी भी जवाब नहीं दिया है। आश्चर्यजनक तरीके से नौ लोगों ने यहाँ पर गलत जवाब दिया है, नाइन लोगों ने यहाँ पर आंसर रॉन्ग किया है। बहुत ही सिंपल है, भारत में सबसे ज़्यादा ब्रांचेस रखने वाला जो बैंक है वो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया है। तो जिन शहरों में या जिन एरियाज में RBI के ऑफिसेस नहीं है वहाँ पर SBI एज अ एजेंट काम करता है RBI के लिए। आगे बढ़ने से पहले आप सभी से एक सवाल कि क्या आप जानते हैं कि reserve bank of India को जब इस्टेब्लिश आपका यहाँ पर किया गया था तो इस्टेब्लिशमेंट के टाइम पर जो इनिशियल कैपिटल थी RBI की वो कितनी थी? अगर हाँ तो फटाफट से मुझे कमेंट सेक्शन में लिखकर बताएगा कि what was the initial share capital of Reserve Bank of India और RBI when RBI was established. तो RBI की स्थापना के समय RBI की पूंजी कितनी थी, कैपिटल कितनी थी, इनिशियल कैपिटल ऑफ RBI. इसका आंसर आपको कमेंट में करना है फटाफट से और इसका सही जवाब आपको सेशन के दौरान मिल जाएगा। ठीक है, टोटल कैपिटल कितनी थी और वो कैपिटल कितने शेयर्स में डिवाइडेड थी, क्योंकि RBI की पूंजी, जितनी भी RBI की पूंजी थी वो आपकी शेयर्स में डिवाइडेड थी। ठीक है, शेयर्स आप समझते हैं ना, शेयर्स में डिवाइडेड थी, तो वो शेयर्स कितने थे वो आपको बताने हैं। तो आगे आगे लेक्चर में आपको इस प्रश्न का जवाब मिल जाएगा। तो चलिए, लास्ट लेक्चर में हम लोग RBI का पूरा डिस्कशन कर चुके थे कि RBI देश का सेंट्रल बैंक है और उसके आगे की कहानी को भी हम लोगों ने यहाँ पर डिस्कशन किया था। इसके साथ ही साथ हमने RBI के डिप्टी गवर्नर्स के बारे में भी डिटेल में डिस्कशन कर लिया था। और लास्ट लेक्चर यानी कि पार्ट नंबर वन की अगर बात हम लोग यहाँ पर करें तो पार्ट नंबर वन में यहाँ तक का डिस्कशन हम लोग यहाँ पर पूरा कर चुके थे। ये लास्ट क्वेश्चन था जो हमने लास्ट क्लास में डिस्कस किया था आप सभी के साथ। तो रिवीजन के पॉइंट ऑफ व्यू से फटाफट से मुझे बताएगा इस क्वेश्चन का सही जवाब। क्वेश्चन नंबर फाइव, ये पार्ट वन में हम लोग यहाँ तक डिस्कशन कर चुके थे। Dimple ji good evening. Maximum लोग यहाँ पर पाँच करोड़ आंसर कर रहे हैं, तो अभी हम लोग आगे देखेंगे कि क्या सच में RBI की कैपिटल पाँच करोड़ रुपए थी या नहीं। पहले इस क्वेश्चन का जवाब दीजिएगा, सभी के सामने पॉपअप ओपन होकर आ गया होगा। करेक्ट आंसर इस क्वेश्चन का क्या होगा फटाफट से मुझे बताइएगा। क्वेश्चन ये है कि who work as the RBI's agent, कौन RBI के एजेंट के तौर पर काम करता है? Who works as the RBI's agent at places where RBI doesn't have an office, जहां पर RBI के ऑफिसेस नहीं है या जहां पर RBI की ब्रांच नहीं है वहां पर RBI के लिए reserve bank of India के लिए एज अ एजेंट इनमें से कौन सा बैंक आपका यहाँ पर काम करता है? State Bank of India, Oriental Bank of Commerce, Ministry of Finance, Punjab National Bank और नन ऑफ these. इसका सही जवाब यहाँ पर क्या बनेगा? आठ लोगों ने अभी तक जवाब नहीं दिया है, फटाफट से सभी लोग आंसर कीजिएगा। अभी भी आठ लोग ऐसे हैं जिन्होंने आंसर नहीं दिया है। अंदाजा लगाइए, अगर आप लास्ट क्लास आपने वॉच आउट नहीं की है तो कोशिश कीजिए इस क्वेश्चन का आंसर करने की। आप लास्ट क्लासेस को भी, जो इससे पहले क्लासेस हो चुकी हैं, आप उन्हें रिकॉर्डेड फॉर्मेट में देख सकते हैं। बताइएगा सही जवाब क्या होगा। ये आखिरी क्वेश्चन था लास्ट सेशन की अगर हम बात यहाँ पर करें, और इस क्वेश्चन का जो सही जवाब यहाँ पर बनता है वो है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। तो जहाँ जहाँ RBI की ब्रांचेस नहीं है वहाँ स्टेट बैंक ऑफ इंडिया उसके एजेंट के तौर पर काम करता है। क्लियर है मेरी बात? चलिए तो अब यहाँ पे शुरुआत करेंगे इस टॉपिक से, यानी कि इस पॉइंट से कि फंक्शंस ऑफ RBI, कि RBI के फंक्शंस कौन-कौन से होते हैं, RBI कौन-कौन से काम आपका यहाँ पर करता है। हमें एक मोटा-मोटा अंदाज़ा है कि RBI क्या करता है, राइट। लेकिन एग्जैक्टली और डिटेल में अगर हमें समझना हो तो RBI किस तरीके के काम करता है या उसके फंक्शंस में क्या-क्या चीज़ें शामिल हैं, उसको एक एक करके डिटेल में डिस्कस करेंगे। एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन बनते हैं, आपको पांच ऑप्शंस देकर वो पूछेगा कि इनमें से कौन सा फंक्शन RBI के द्वारा कंडक्ट नहीं होता। तो आपको यहाँ पर इन फंक्शंस को ध्यान से सुनना और समझना है। सबसे पहले अगर मैं बात करूं RBI के फंक्शंस की, तो RBI का सबसे पहला और सबसे महत्वपूर्ण काम जो आपके यहाँ पर बनता है वो है इश्यू ऑफ करेंसी, यानी कि करेंसी इश्यू करने का काम इंडिया में जो आपका है वो होल सोल रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी है? RBI की आपके यहाँ पर होल सोल रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है। RBI is the sole authority for issue of currency in India, यानी कि हिंदुस्तान में करेंसी इश्यू करने की होल सोल रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी है? RBI की है। यानी कि हमारे देश में मुद्रा जारी करने का काम किसका है? Reserve bank of India का है। Okay, except one rupee notes. हाँ, ये पॉइंट आपको यहाँ पर याद रखना है कि एक रुपए का जो नोट है, सभी ने एक रुपए का नोट तो देखा है ना, से यस और नो। हाँ सर, एक रुपए का नोट हमने देखा है, रेयरली मिलता है बट मिलता है। तो एक रुपए का जो नोट होता है वो RBI नहीं छापता, वो RBI इश्यू नहीं करता। एक रुपए से ऊपर यानी कि दो रुपए का नोट और दो से ऊपर के सभी डिनोमिनेशन के नोट्स जो इशू करता है वो RBI आपका यहाँ पर इशू करता है। ये बात सभी को पता है, देन से यस एवरीवन, और थम्स अप दीजिएगा कि हाँ सर ये बात हमें पता है। एक बार फटाफट से, एम सब्सिडरी कॉइन्स, जितने भी सब्सिडरी कॉइन्स होते हैं, मतलब जितने की बेसिकली सिक्के आपके यहाँ पर होते हैं, उनको भी RBI इशू नहीं करता। तो सिक्के इशू करने का काम किसका है और एक रुपए का नोट कौन छापता है या कौन इशू करता है, अभी आगे आगे आपको यहाँ पर पता चल जाएगा। The magnitude of which is relatively small. तो बेसिकली एक रुपए का नोट और सारे के सारे सिक्के ये भारत सरकार इशू करती है, ना कि RBI. RBI इशू करता है दो रुपए का नोट और दो रुपए से ऊपर के सभी डिनोमिनेशन के जो नोट्स होते हैं वो RBI आपका यहाँ पर इशू करता है। ये बात तो सबको पता है, देन से यस कि हाँ सर ये बात बिल्कुल क्लियर है, इसमें तो कोई डाउट नहीं, कोई दिक्कत नहीं, कोई समस्या नहीं। इसी क्रम में मुझे फटाफट से यहाँ पर बताएगा कि इस क्वेश्चन का सही जवाब यहाँ पर क्या होगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स जो कि इसी कॉन्सेप्ट से रिलेटेड है कि एज पर दी सेक्शन, आपको बताना है कि सेक्शन कौन सा है। As per the Reserve Bank of India Act 1934 RBI has the right to issue the bank notes. ये तो हम सभी जानते हैं कि हिंदुस्तान में करेंसी नोट इशू करने का जो अधिकार है वो Reserve Bank of India के पास है, और ये पावर, ये शक्ति Reserve Bank of India को RBI एक्ट 1934 से मिलती है। लेकिन RBI एक्ट 1934 के किस सेक्शन के तहत Reserve Bank of India के पास ये अधिकार है कि वो हिंदुस्तान में करेंसी इशू कर सकता है? सेक्शन 20, सेक्शन 21, सेक्शन 22, सेक्शन 23 और सेक्शन 24। बताएगा सही जवाब यहाँ पर क्या बनेगा। RBI के पास होल सोल रिस्पॉन्सिबिलिटी है करेंसी नोट इशू करने की, ताकत मिलती है, पावर मिलती है Reserve Bank of India Act 1934 के किस सेक्शन से? अभी भी 11 लोगों ने आंसर नहीं दिया है।
अभी भी 11 लोगों ने सही जवाब या कोई भी जवाब नहीं दिया है। थोड़ा सा कोशिश कीजिए, ऐसे क्वेश्चंस आपको पीओ लेवल में देखने को मिलेंगे। आरबीआई ग्रेड बी का एग्जाम, पीओ लेवल का एग्जाम, SBI PO का एग्जाम, IBPS PO का एग्जाम, जहां पर एक अधिकारी स्तर के क्वेश्चन पूछे जाते हैं और एक अधिकारी से ही उम्मीद की जाती है कि उन्हें इस तरीके के प्रश्नों के आंसर्स पता होंगे। बताइएगा सही जवाब। 11 लोगों ने अभी तक जवाब नहीं दिया है, नॉट आंसर्ड बाय 10 पीपल्स। नहीं करिश्मा, इसका आंसर पॉपअप पर ही देना है, चैट पर नहीं। इसका सभी लोग जवाब पॉपअप पर देंगे और उसका करेक्ट आंसर पॉपअप पर टिक करेंगे। करेक्ट आंसर इस क्वेश्चन का जो आपके यहाँ पर बनेगा वो रहेगा आपका option number C, section number 22 of the RBI act 1934। RBI के पास ये होल सोल रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि आरबीआई यहाँ पर करेंसी इशू करेगा according to the act. Clear है सभी को? देन से यस कि हाँ सर क्लियर है। एक बार सभी लोग फटाफट से लिखकर बताएंगे कि हाँ सर यहाँ पर बिल्कुल क्लियर है। तो under the section 22 of the Reserve Bank of India Act 1934, RBI has the sole right to issue the bank notes of all the denominations except one rupee note, जो मैंने आपको यहाँ पर बताया कि एक रुपए का नोट छोड़कर सारे अमाउंट्स के जो नोट होते हैं वो आरबीआई आपके यहाँ पर इशू करता है। प्रियंका सर नोट्स क्यों नहीं अवेलेबल हैं यहाँ पे? नोट्स क्यों अवेलेबल नहीं है यहाँ पे? मैं समझा नहीं आपका क्वेश्चन प्रियंका। बाकी सब लोगों को बातें समझ में आ रही हैं तो बस ये पॉइंट याद रखिएगा कि section 22 of the Reserve Bank of India Act याद रखना है, एग्जाम में कभी भी एक नंबर पर पूछ सकता है, ये इंपॉर्टेंट आपके यहाँ पर बनेगा। एक रुपए का जो नोट होता है वो आरबीआई आपके यहाँ पर इशू नहीं करता है। अच्छा, हर करेंसी नोट पर यानी कि दो रुपए का नोट या दो से ऊपर का जो भी करेंसी नोट होता है उस पर आरबीआई गवर्नर के सिग्नेचर होते हैं। बात समझ में आ रही है? लेकिन अगर एक रुपए का नोट आरबीआई के द्वारा इशू नहीं होता तो क्या एक रुपए के नोट पर आरबीआई गवर्नर के सिग्नेचर होंगे? आंसर इज येस और नो। तो यहां पर याद रखना कि दो रुपए का नोट और उससे ऊपर के सभी नोट, जैसे कि करंट सिनेरियो में मैक्सिमम जो डिनोमिनेशन नोट है इंडिया में दो हज़ार रुपए का है, तो दो रुपए का नोट और उससे ऊपर के सभी नोटों पर आरबीआई गवर्नर के सिग्नेचर होते हैं। और एक रुपए का नोट, क्योंकि आरबीआई एक रुपए का नोट इशू नहीं करता, इसलिए एक रुपए के नोट पर आरबीआई गवर्नर के सिग्नेचर नहीं होते। एक रुपए के नोट पर सिग्नेचर होते हैं फाइनेंस सेक्रेटरी के, यानी कि वित्त सचिव के। ठीक है, फाइनेंस सेक्रेटरी जो कि वित्त मंत्री के लिए काम करते हैं, तो फाइनेंस सेक्रेटरी के सिग्नेचर होंगे एक रुपए के नोट पर। दो रुपए का नोट और उससे ऊपर के सभी नोट्स पर जो सिग्नेचर होंगे वो आरबीआई गवर्नर के सिग्नेचर होंगे। One rupee notes and the coins are issued by the government of India और दी सेंट्रल गवर्नमेंट। एक रुपए का नोट और सभी सिक्के यहां पर सेंट्रल गवर्नमेंट इशू करती है और सेंट्रल गवर्नमेंट के लिए इशू करती है मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस, यानी कि वित्त मंत्रालय हमारे देश का जो है, वित्त मंत्रालय एक रुपए का नोट और सभी सिक्के जारी करता है भारत सरकार के बिहाफ पर। एक रुपए के नोट पर फाइनेंस सेक्रेटरी के सिग्नेचर आपके यहाँ पर होते हैं। क्लियर है मेरी बात?
एक रुपए के नोट पर RBI गवर्नर के सिग्नेचर इसलिए नहीं होते डिम्पल क्योंकि एक रुपए का नोट RBI इशू नहीं करता। RBI जिन नोट्स को इशू करता है वो दो रुपए से लेकर दो हज़ार रुपए तक के नोट्स हैं। तो जो RBI इशू करता है उस पर उनके सिग्नेचर होंगे, जिनको RBI इशू नहीं करता उस पर उनके सिग्नेचर नहीं होते। और एक रुपए का नोट क्योंकि फाइनेंस सेक्रेटरी, सॉरी, एक रुपए का नोट क्योंकि फाइनेंस मिनिस्ट्री इशू करती है, that's why कि उस पर फाइनेंस सेक्रेटरी के सिग्नेचर होते हैं। एक सवाल आया है, सर रिकॉर्डेड क्लासेस स्टक होती हैं एंड मोबाइल डेटा भी ज़्यादा यूज़ होता है। Don't take tension, mobile data आपके बचाने के लिए आपको जहाँ पर नीचे की तरफ आप जाएंगे तो आपको एक सेटिंग का ऑप्शन मिलेगा। सेटिंग के ऑप्शन पर जाकर आप रेजोल्यूशन कम कर सकते हैं, क्वालिटी थोड़ी कम कर सकते हैं, जिससे आपका जो डेटा है वो कम खर्च होगा। ठीक है, अगर घर पर वाईफाई वगैरह की सुविधा उपलब्ध है तो वेल एंड गुड, अगर नहीं है तो आप सेटिंग के ऑप्शन पे जाकर जो रेजोल्यूशन है, जो क्वालिटी है उसे कम कर सकते हैं, के आर जी। ठीक है, तो वहाँ से रीना है ना, तो वहाँ से आप क्या कर सकते हो, क्वालिटी कम कर सकते हो, जिससे आपका डेटा कम खर्च होगा। यहाँ तक सारी चीज़ें क्लियर हैं? देन से येस एवरीवन की येस सर, यहाँ तक सारी चीज़ें क्लियर हैं। अच्छा, यहाँ पर एक और चीज़ याद रख लीजिएगा कि इंडिया में जो सिक्का आपका यहाँ पर होता है, कॉइन आपका यहाँ पर होता है, मैक्सिमम डिनोमिनेशन कॉइन जो आपके यहाँ पर बन सकता है या जिसे इशू किया जा सकता है वो है वन थाउजेंड, यानी कि हिंदुस्तान में मैक्सिमम एक हज़ार रुपये तक का सिक्का इशू किया जा सकता है। क्लियर है मेरी बात? ठीक है। और अगर करेंसी नोट की बात करें तो according to the RBI act 1934 Hindustan में करंट टाइम पर मैक्सिमम जो आपका करेंसी नोट इश्यू हो सकता है वो दस हज़ार रुपये के डिनोमिनेशन का हो सकता है, यानी कि दस हज़ार रुपये का करेंसी नोट मैक्सिमम डिनोमिनेशन है जो RBI इशू कर सकता है। और अगर सिक्के की बात करें तो RBI चाहे तो एक हज़ार का सिक्का तक भी जारी कर सकता है। क्लियर है मेरी बात? क्लियर है मेरी बात? चलिए आगे बात करते हैं। चलिए इस क्वेश्चन का आंसर दीजिएगा फटाफट से, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, फटाफट से इसका आंसर दीजिएगा। When RBI act as a banker to the government, what does it do? जब RBI सरकार के बैंकर के रूप में काम करता है तो वह क्या करता है, या सरकार के बैंकर के तौर पर कौन-कौन से काम करता है? पहला, it keeps the bank account of the government. Bharat सरकार का जो बैंक अकाउंट होता है वो RBI के पास होता है और उसके पास ही रहता है, उसी को मेंटेन, या भारत सरकार RBI के पास अपना बैंक अकाउंट मेंटेन करती है। It carries out government transaction. Bharat सरकार के लिए जो भी ट्रांजैक्शन वगैरह करने हैं वो RBI करता है। And option C, it advises the government on the financial matters. Bharat सरकार को जब ज़रूरत पड़ती है तो वित्तीय मुद्दों पर, फाइनेंशियल मैटर्स पर ये आर भारत सरकार को एडवाइस भी देता है, सलाह भी देता है। ये सभी के सभी काम RBI के हैं जो वो भारत सरकार के लिए करता है, या इनमें से कोई भी काम RBI भारत सरकार के लिए नहीं करता। करेक्ट आंसर यहाँ पर क्या होगा, फटाफट से मुझे बताइएगा सभी लोग कि सही जवाब इस क्वेश्चन का क्या बनेगा। हाँ भाई, करेक्ट आंसर इस क्वेश्चन का, अगर आपको किसी भी तरह का कोई डाउट है तो नोट कर लीजिएगा, ये सभी काम RBI के हैं। भारत सरकार के बैंकर के तौर पर, एजेंट के तौर पर RBI ये सभी टास्क कंप्लीट करता है। क्लियर है सभी को?
चलिए आगे बढ़ते हैं, चलिए आगे की बात करते हैं। Banker to the government, RBI के और कौन-कौन से काम है? तो RBI का सबसे प्रमुख काम यह है कि भारत सरकार के बैंकर के तौर पर काम करना, ठीक है। जैसे कि हम किसी बैंक में खाता खुलवाते हैं तो बैंक हमें तरह-तरह की सर्विसेज देता है, बोलो हाँ या ना। हम उसी बैंक में डीमेट अकाउंट भी खुला सकते हैं, हम उस बैंक से डिमांड ड्राफ्ट भी बनवा सकते हैं, हम उस बैंक में चेक वगैरह भी लगा सकते हैं, हम उस बैंक से लोन भी ले सकते हैं, हम उस बैंक से इंश्योरेंस भी परचेज कर सकते हैं अगर ज़रूरत पड़े तो। Debit card facilities, credit card facilities, demat account खुलवाने से हम शेयर मार्केट में शेयर मार्केट में शेयर खरीद सकते हैं, बेच सकते हैं। और अगर इंडिया में अगर आपको शेयर खरीदने हैं या बेचने हैं तो उसके लिए आपके पास डीमैट अकाउंट होना चाहिए। तो जब हम किसी बैंक में खाता खुलवाते हैं तो बैंक हमारे लिए तरह-तरह की सुविधाएं देता है। ठीक इसी प्रकार क्योंकि RBI भारत सरकार का बैंकर है तो वो भी भारत सरकार को तरह-तरह की सुविधाएं देता है, राइट। तो banker to the government, Bharat सरकार का जो बैंकर है, हमारा बैंकर है SBI या हमारा मेरा बैंकर है एक्सिस बैंक, तो इसी तरह से भारत सरकार का बैंकर है RBI. And the RBI performs the following functions, और RBI as a banker of the government ये सभी काम आपके यहाँ पर करता है। एक एक करके डिटेल में डिस्कशन करते हैं, ठीक है। पहला, it accept money and makes payment. Bharat सरकार के लिए, भारत सरकार के लिए पैसे एक्सेप्ट करना और भारत सरकार के बिहाफ पर पेमेंट करने का काम RBI का है। क्लियर है? तो ये RBI भारत सरकार के लिए पेमेंट करता भी है और पेमेंट एक्सेप्ट भी करता है और पेमेंट ट्रांजैक्शंस भी करता है, and also carries out their exchange and remittances for the government. ठीक है, तो भारत सरकार के बिहाफ पर बाहर पैसा भेजना या बाहर से पैसा रिसीव करना, ये सब काम RBI के हैं। इसके अलावा, इसके अलावा आगे डिस्कशन करते हैं। तो पहला काम तो आप सभी को ये डिस्कस हो गया कि भारत सरकार के बिहाफ पर पैसों को एक्सेप्ट करना या भारत सरकार के कहने पर पैसा ग्रांट करना, लोन देना या किसी और कंट्री को प्रोवाइड कराना, एक्स वाई जेड भारत सरकार के सभी तरह के ट्रांजैक्शंस RBI के थ्रू होते हैं। इसी क्रम में एक बड़ा ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है और आई होप कि बहुत सारे लोगों को शायद इसका जवाब ना पता हो। When did the central government acquired the Reserve Bank of India's entire 59.73% equity shareholding in the State Bank of India at over 35,531 crore in New Delhi? ध्यान से इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग दीजिएगा कि केंद्र सरकार ने भारतीय स्टेट बैंक यानी कि SBI में जो RBI की 59.73% इक्विटी शेयर होल्डिंग थी, ठीक है, वो भारत सरकार ने हासिल कर ली। SBI में 59.73% शेयर होल्डिंग किसकी थी? RBI की थी। किसने खरीद ली? भारत सरकार ने खरीद ली। कितने में खरीद ली? 35,531 करोड़ में खरीद ली। कब? 5 अप्रैल 2006 में, 26 मई 2006 में, 29 जून 2007 में, या फिर सितंबर 30 2005 में, या फिर 29 ऑफ जून 2010। Correct answer.
अभी भी 12 लोगों ने, 12 पीपल्स ने अभी भी यहाँ पर करेक्ट आंसर, मतलब आंसर ही नहीं किया है। करेक्ट और रॉन्ग तो बात अलग है, आंसर ही नहीं दिया है। अंदाज़ा लगाइए सही जवाब क्या होगा कि किस वर्ष और किस मंथ में RBI की लगभग लगभग 60% शेयर होल्डिंग SBI में भारत सरकार ने खरीदी थी। हिस्ट्री ऑफ द RBI ये क्वेश्चन आपका यहाँ पर बनेगा, क्योंकि ये शेयर होल्डिंग RBI की थी और इसे खरीदा था भारत सरकार ने। SBI में जो शेयर होल्डिंग थी ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ जून 2007 में। Option number C is the right answer here. नहीं पता है तो नोट डाउन कर लीजिएगा सभी लोग कि हाँ इसका सही जवाब बनेगा ऑप्शन नंबर सी। आगे बात करते हैं RBI की। अगर हम बात करें, RBI का अगला फंक्शन क्या है? It makes loans and advances to the states and local authorities. जरूरत पड़ने पर, जरूरत पड़ने पर जो राज्य सरकारें होती हैं, स्टेट्स होते हैं, उन्हें ज़रूरत पड़ने पर लोन वगैरह प्रोवाइड करने का काम भी RBI का है। लोकल अथॉरिटीज़ को भी यहाँ पर लोन प्रोवाइड करने का काम RBI का है। RBI की एक फैसिलिटी होती है जिसका नाम है डब्ल्यूएमए। RBI की एक फैसिलिटी होती है जिसका नाम है डब्ल्यूएमए, जिसका फुल फॉर्म है ways and means advances. WMA का full form ways and means advances, that is called WMA. तो जिसके माध्यम से 90 डेज के लिए अगर मैं बात करूं, 90 डेज के लिए अगर मैं बात यहां पर करूं तो 90 दिनों के लिए लोन वगैरह की बात करें तो 90 दिनों के लिए भारत सरकार क्या ले सकती है? लोन आपका यहाँ पर ले सकती है। क्लियर है मेरी बात? 90 दिनों के लिए भारत सरकार लोन वगैरह आपका यहाँ पर ले सकती है। किससे? RBI से, यानी कि reserve bank of India से। तो ये भी एक सुविधा है। तो ज़रूरत पड़ने पर राज्य सरकारों को, केंद्र सरकार को पैसा वगैरह कहाँ से मिलता है? वो पैसा आपके यहाँ पर मिलता है RBI से। आगे बात करते हैं। इसके अलावा it also sells treasury bill to maintain liquidity in the economy. Treasury bills के बारे में आप लोग बहुत डिटेल में पढ़ेंगे, लेकिन कहाँ पर? ट्रेजरी बिल्स के बारे में डिटेल में आप पढ़ेंगे मनी मार्केट वाले टॉपिक में। तो इकोनॉमी में लिक्विडिटी का मतलब क्या होता है? इकोनॉमी में लिक्विडिटी का मतलब होता है कैश। याद रखिएगा, जब जब बात यह होगी कि लिक्विडिटी नहीं है इकोनॉमी में, इसका मतलब यह है कि इकोनॉमी में जो कैश फ्लो है वो कम हो गया है, ऐसे समझिए। तो जब भी ज़रूरत पड़ेगी लिक्विडिटी की तो RBI क्या करता है? सेल करता है क्या? Treasury bills. आपने ट्रेजरी बिल का नाम तो ज़रूर सुना होगा। ट्रेजरी बिल्स को शॉर्ट में टी बिल्स कहते हैं, है ना, खजाना बिल कहते हैं हिंदी में ट्रेजरी बिल्स। जब जब भारत सरकार को पैसों की आवश्यकता पड़ती है, भारत सरकार ट्रेजरी बिल इश्यू करती है और मार्केट से पैसा उधार लेती है। जिस तरीके से हम बैंक से पैसा उधार लेते हैं, उसके लिए कुछ डॉक्यूमेंट साइन करते हैं, वो डॉक्यूमेंट्स इस बात का सबूत हैं कि हमने बैंक से लोन लिया है, राइट। और रीपेमेंट के लिए भी हम बाध्य हो जाते हैं, है ना, बंध जाते हैं कि हमें रीपेमेंट करना है। ठीक इसी प्रकार भारत सरकार ज़रूरत पड़ने पर ट्रेजरी बिल्स के माध्यम से लोन लेती है और कहीं ना कहीं भारत सरकार भी बाध्य होती है एक तय समय के बाद, एक फिक्स टाइम पीरियड के बाद भारत सरकार ट्रेजरी बिल के माध्यम से जो भी पब्लिक से पैसा लिया गया है उसे रिटर्न करेगी। इतनी बात सभी को समझ में आ रही है। बाकी ट्रेजरी बिल्स के बारे में हम लोग डिटेल में डिस्कशन करेंगे मनी मार्केट वाले टॉपिक में।
और मॉनेटरी पॉलिसी वाले टॉपिक में। तो एक काम तो ये है कि ज़रूरत पड़ने पर अगर इकोनॉमी में लिक्विडिटी नहीं होगी तो उससे क्या हो जाएगा सर? अगर इकोनॉमी में कैश नहीं है, लिक्विडिटी नहीं है, तो रिसेशन आएगा, यानी कि आर्थिक मंदी। क्या आएगा? रिसेशन आएगा, यानी कि आर्थिक मंदी, right. It makes ways and means advances, जिसके बारे में मैंने आपको अभी बताया था, W M A. W M A यानी कि ways and means advances, that is called W M A. Bharat सरकार को जरूरत पड़ने पर फॉर 90 डेज भारत सरकार यहां से लोन ले सकती है। ये बेसिकली भारत सरकार के लिए एक सुविधा है। 90 डेज शॉर्ट टर्म पीरियड के लिए अगर लिक्विडिटी की प्रॉब्लम है, क्रंच है, तो उसे पूरा किया जा सकता है। इसके अलावा जैसा कि आपको याद रखना है कि भारत सरकार के लिए एज अ एडवाइजर यानी कि सलाहकार के तौर पर काम करता है RBI in all monetary and banking matters. जितने भी मॉनेटरी और बैंकिंग मैटर्स होते हैं उसमें भारत सरकार को एडवाइस देने का काम भी RBI का है। क्लियर है सभी को मेरी बात? क्लियर है सभी को मेरी बात? इसी क्रम में question number 9, which of the following is not a regulatory institution in the Indian financial system? आप लोगों ने थोड़ा बहुत अभी तक काफ़ी सारी चीज़ें डिस्कस की हैं, आप लोग पहले से तैयारी भी कर रहे हैं। थोड़ा सा अंदाज़ा लगाइए कि आप कहाँ पर हैं, किस लेवल पर हैं, कि निम्नलिखित में से कौन भारतीय वित्तीय प्रणाली में नियामक संस्था नहीं है, यानी कि रेगुलेटरी बॉडी नहीं है। क्या RBI रेगुलेटरी बॉडी नहीं है, सिविल रेगुलेटरी बॉडी नहीं है, सेबी, इरडा और इनमें से कोई नहीं। पॉपअप आपके सामने है, सभी लोग पॉपअप पर सही जवाब क्लिक करेंगे, कोई भी चैट में आंसर नहीं करेगा। 19 लोगों ने अभी तक जवाब नहीं दिया है, 17 लोगों ने अभी तक आंसर नहीं किया है, 16 लोगों ने अभी तक आंसर नहीं किया है। इस क्वेश्चन का जवाब तो सही भी लोग दे पाएंगे, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। 11 लोगों ने अभी तक जवाब नहीं दिया है, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, थोड़ा सा कॉमन सेंस यूज कीजिए, आपका काम बन जाएगा। सभी लोग फटाफट से आंसर कीजिए। 6 लोगों ने अभी भी जवाब नहीं दिए हैं, 5 लोग अभी भी बाकी हैं, 4 लोग अभी भी रह गए हैं। सभी लोग आंसर कीजिए, फिर हम इसके आंसर को डिस्कस करेंगे, ऐसा क्यों और कैसे। 2 लोगों ने अभी भी जवाब आपके यहाँ पर नहीं दिया है। चलो एक तो मैं ही हूँ और एक और कोई है नहीं। अब सभी ने जवाब आपके यहाँ पर दे दिए हैं। करेक्ट आंसर यहाँ पर बनेगा सिबिल। रेगुलेटरी बॉडी का क्या मतलब है? रेगुलेटरी इंस्टीट्यूशन का मतलब ये है कि जिसके पास ये पावर है, जिसके पास ये लीगल पावर है कि वो अपने सेक्टर को कंट्रोल और रेगुलेट कर सकती है। कंट्रोल का मतलब नियंत्रित, रेगुलेट का मतलब है विनियमित, यानी कि उस पर नज़र रख सकती है, उसे कहीं ना कहीं चारों तरफ से उसकी निगरानी कर सकती है। अब देखिए RBI तो एक रेगुलेटिंग बॉडी है, क्योंकि reserve bank of India act 1934 RBI को ये शक्तियां देता है कि RBI भारत के बैंकिंग सिस्ट-, बैंकिंग सिस्टम को कंट्रोल और रेगुलेट कर सकता है, यानी कि बैंकिंग सिस्टम को ठीक तरीके से नियंत्रित कर सकता है, उसके लिए कानून बना सकता है, उसके लिए नए रूल्स बना सकता है, बैंकों पर नज़र रखता है। अगर कोई बैंक रूल्स फॉलो नहीं करते हैं तो आपने सुना होगा करंट अफेयर्स में कि बैंकों के ऊपर पेनल्टी लगाता है RBI, ठीक है।
तो RBI बैंकिंग सेक्टर को कंट्रोल रेगुलेट करता है। सेबी की बात कर लेते हैं। सेबी की टैगलाइन है the power of every investor, यानी कि हर निवेशक की ताकत सेबी। यानी कि SEBI share market, capital market को कंट्रोल और रेगुलेट करती है। सेबी इस बात को इंश्योर करती है कि जो भी पैसा हमारे द्वारा इन्वेस्ट किया जाता है शेयर मार्केट में, कंपनियों में निवेश किया जाता है, हम शेयर्स खरीदते हैं, वो पैसा डूबे ना। बात समझ में आ रही है? इरडा का फुल फॉर्म है insurance regulatory and development authority of India. तो हिंदुस्तान में जो भी इंश्योरेंस कंपनियां हैं उनको कंट्रोल और रेगुलेट करने का काम इरडा का है, insurance regulatory and development authority का है। तो इसका काम इंश्योरेंस सेक्टर को कंट्रोल और रेगुलेट करना है। सेबी का काम कैपिटल मार्केट, शेयर मार्केट को कंट्रोल और रेगुलेट करने का है। RBI की बात अगर हम लोग करते हैं तो बैंकिंग सेक्टर को कंट्रोल और रेगुलेट करती है। एक और ऑर्गेनाइजेशन है जिसका नाम है TRAI, telecom regulatory authority of India, that is called TRAI. TRAI telecom regulatory and telecom regulatory authority of India. तो भारत के टेलीकॉम सेक्टर को कंट्रोल रेगुलेट करने का काम ट्राई का है। इनमें से जो सिबिल है यहाँ पर, ये आपकी एक रेगुलेटरी बॉडी नहीं है। सिबिल का फुल फॉर्म है, सिबिल बेसिकली आपकी एक क्रेडिट रेटिंग एजेंसी है, credit information bureau of India limited. CIBIL, credit information bureau of India limited, that is called CIBIL. तो ये क्रेडिट रेटिंग एजेंसी है जो बोरोवर्स होते हैं, जो पैसा उधार लेते हैं, बेसिकली उनका डाटा मेंटेन किया जाता है सिबिल के द्वारा। क्लियर है मेरी बात सभी को? हाँ जी, तो जितने भी लोगों ने यहाँ पर आंसर दिया है, option number B CIBIL is the right answer है। ईमानदारी से बताइएगा कि अभी तक की जो सेशन हुआ है हाफ एन आवर, इसमें हमने कॉन्सेप्ट भी डिस्कस किया है और हाफ एन आवर की इस क्लास में हमने आप सभी के साथ क्विज भी डिस्कस किया है। सभी लोग एक्स वाई जेड, सभी लोग मुझे कमेंट सेक्शन में लिखकर बताइएगा कि क्या इस क्लास से आपको कुछ नया सीखने को मिला है, हाँ या ना। फर्स्ट इंश्योरेंस कंपनी आपकी ओरिएंटल इंश्योरेंस कंपनी थी जो कलकत्ता में स्टैब्लिश हुई थी दीपिका, ये हम लोगों ने डिस्कशन किया है। हाँ, पीएफआरडीए भी है जो कि पेंशन फंड रेगुलेटर है इंडिया में, बिल्कुल सही है आकांक्षा, वेरी गुड। सभी लोग लिखकर बताएं कि हाफ एन आवर की इस क्लास में अभी तक जितना भी डिस्कशन हुआ है उससे आपको काफ़ी सारी चीज़ें क्लियर हुई, कुछ नया सीखने को मिला हो तो एक बार कमेंट सेक्शन में लिखकर ज़रूर बताइएगा। फुल फॉर्म रिपीट कर दीजिए सिबिल का। सिबिल का फुल फॉर्म है credit information bureau of India limited, credit information bureau of India limited, this is the full form of CIBIL. CIBIL total India में करंट सिनेरियो में सात क्रेडिट रेटिंग एजेंसी हैं, जिनमें से सबसे पुरानी क्रेडिट रेटिंग एजेंसी है क्रिसिल। नाम जरूर सुना होगा क्रिसिल का, India's first and the largest and the oldest credit rating agency that is called CRISIL. CRISIL ये भारत की सबसे पहली और सबसे बड़ी क्रेडिट रेटिंग एजेंसी है, इसका हेडक्वार्टर मुंबई में है। तो ये भी याद रखिएगा, आगे आगे के टॉपिक्स में हम लोग क्रिसिल वगैरह के बारे में भी डिस्कशन करें, ठीक है।
चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट की और नेक्स्ट टॉपिक की। आगे बात करते हैं कि RBI का काम है बैंकों का बैंक। जिस तरीके से हमारे लिए बैंक बैंक है, उसी तरह से बैंकों के लिए, कमर्शियल बैंकों के लिए RBI उनका बैंक है। बात समझ में आ रही है? तो ये भी RBI का ही फंक्शन यहाँ पर बनता है। The Reserve Bank of India has extensive power to control and supervise the commercial banking system under the Reserve Bank of India Act 1934। जैसे कि मैंने आपसे कहा कि RBI के पास ये शक्तियां कहाँ से आई। RBI के पास बहुत सारी एक्सटेंसिव पावर्स हैं सुपरवाइज करने के लिए, कंट्रोल करने के लिए हमारे देश का जो कमर्शियल बैंकिंग सिस्टम है, और RBI के पास ये पावर्स आती हैं reserve bank of India act 1934 से। ठीक है, तो दो एक्ट आपके लिए इंपॉर्टेंट हैं। पहला तो है आपका reserve bank of India act 1934 और दूसरा एक्ट है बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट 1949। इन दोनों ही एक्ट से क्रेडिट रेटिंग, हाँ मेरे दिमाग से निकल गया था, credit rating information services of India limited, this is CRISIL. Very good, thank you so much Riparna, clear है। तो ये एक RBI का काम आपका यहाँ पर बन जाएगा। ठीक है, आपके मन में एक सवाल ये भी आ रहा होगा कि सर RBI का टॉपिक कंप्लीट होते ही हम प्रैक्टिस कहाँ से करेंगे, तो मैं वो भी आपको बताऊंगा कि आप प्रैक्टिस कहाँ से कर सकते हैं और सारी चीज़ों के बारे में भी। लेकिन आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप सभी लोग, आप में से कोई भी एसएससी सीजीएल 2023 एग्जाम को अगर टारगेट कर रहा है तो एसएससी सीजीएल 2023 को टारगेट करते हुए जो आपका यहाँ पर बैच शुरू हुआ है वो भी Embibe एप्लीकेशन पर आप वॉच आउट कर सकते हैं। 8 मई से ये बैच भी आपका यहाँ पर शुरू हुआ है, यहाँ पर ये सभी एजुकेटर्स आपको ये बैच टीच करते हुए मिल जाएंगे। तो आप इस बैच को भी फ्री ऑफ कॉस्ट रजिस्टर कर सकते हैं Embibe एप्लीकेशन पर, एसएससी सीजीएल वाला टारगेट सेट करके या गोल सेट करके, और वहाँ पर इन क्लासेस को भी वॉच आउट कर सकते हैं। इसके अलावा the banks are required to maintain a minimum of cash reserve ratio CRR with the RBI. RBI का फंक्शन है, RBI का काम है कि हर बैंक हमारे पास हिंदुस्तान में जितने भी कमर्शियल बैंक्स काम कर रहे हैं सभी बैंकों को यहाँ पर RBI के पास सीआरआर यानी कि कैश रिजर्व रेशियो मेंटेन करना कंपलसरी है। ये तो बात आप सभी को पता है ना। और कैश रिजर्व रेशियो आपका कैश फॉर्म में रिजर्व रखा जाता है, मतलब कि बैंकों के पास जो भी पब्लिक डिपॉजिट आती है, हम और आप जितना भी पैसा बैंकों में जमा करते हैं उस पब्लिक डिपॉजिट का एक हिस्सा कैश के फॉर्म में, नकदी के फॉर्म में RBI के पास रिजर्व करके रखना होता है। That is called cash reserve ratio, नगद आरक्षित अनुपात। इसके बारे में हम डिटेल में डिस्कशन करेंगे मॉनेटरी पॉलिसी वाले लेक्चर में, जो कि हमारा अगला टॉपिक होगा। तो वहां पर हम सीआरआर, एसएलआर सबके बारे में डिटेल में डिस्कशन करेंगे, क्विज भी आपको मिलेगा, मजा आएगा। Next important function, RBI provides financial assistance to the scheduled banks and state cooperative banks. तो हमारे देश में जितने भी शेड्यूल बैंक्स आपके काम कर रहे हैं।
अनुसूचित बैंक और जितने भी को, स्टेट कोऑपरेटिव बैंक्स काम कर रहे हैं उन्हें फंड्स प्रोवाइड करना, फाइनेंशियल सपोर्ट करना, ये भी किसका काम है? ये काम भी RBI का ही काम आपका यहाँ पर बनता है। CRR, SLR, bank rate, repo rate, इन सब के बारे में हम लोग मॉनेटरी पॉलिसी वाले चैप्टर में आप सभी के साथ डिस्कस करेंगे। आगे बात कर लेते हैं। कभी फॉरेक्स शब्द सुना है? Forex, F O R E X, forex. Forex का फुल फॉर्म होता है फॉरेन एक्सचेंज। क्या होता है? फॉरेन एक्सचेंज, राइट। तो फॉरेन एक्सचेंज को शॉर्ट में कहा जाता है फॉरेक्स। इसको शॉर्ट में क्या कहते हैं? फॉरेक्स कहते हैं। RBI functions as the custodian and manager of forex reserves, यानी कि हमारे देश में जो भी फॉरेन करेंसी आती है, डॉलर, यूरो एक्सेट्रा, तो फॉरेन करेंसी का जो रिजर्व है वो RBI की कस्टडी में रहता है। RBI के पास ही इसका रिजर्व मेंटेन होता है। And operates within the overall policy framework agreed upon with the government of India. Bharat सरकार की जो भी पॉलिसीज हैं और जिस तरीके से उस समय नीतियां या पॉलिसियां चल रही हैं, उसी के हिसाब से RBI ये अलाउ करता है बैंकों को कि वो अपने कस्टमर्स को अगर उन्हें डॉलर्स या फिर फॉरेन करेंसी चाहिए किसी भी पर्पज़ से, तो बैंकों से वो उनको खरीद सकते हैं। उसके लिए उन्हें कुछ कमीशन भी पे करना पड़ता है। लेकिन हिंदुस्तान में विदेशी मुद्रा का जो भंडार होता है, फॉरेन एक्सचेंज का जो रिजर्व होता है, वो RBI के पास मेंटेन होता है, जिसका इस्तेमाल भारत सरकार के पेमेंट्स में भी किया जाता है। जब हम दूसरी कंट्रियों के साथ ट्रेड करते हैं, व्यापार करते हैं, तो वहाँ पर फॉरेन करेंसी का इस्तेमाल ट्रेड में होता है। अब भारतीय रुपए का इस्तेमाल भी काफ़ी तेज़ी से बढ़ा है। बहुत सारे कंट्रीज़ अब यूएस डॉलर की जगह इंडियन करेंसी में भी ट्रेड करने के लिए रेडी हो गए हैं। तो इससे बहुत ही बढ़िया भारत के लिए अच्छी सिचुएशंस रहेंगी, क्योंकि कभी ना कभी हिंदुस्तान फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व की कमी से जूझता रहा है। तो कहीं ना कहीं अगर कंट्रीज इस बात पर एग्री करते हैं कि हम इंडियन करेंसी में ही ट्रेड करेंगे, तो इससे एक तो हमारी करेंसी की वैल्यू बढ़ेगी इंटरनेशनल मार्केट में, और दूसरा हमारी जो डिपेंडेंसी है यूएस डॉलर पर वो घटेगी। बात सभी को समझ में आ रही हो? देन से यस एवरीवन कि हाँ सर बात समझ में आ रही है, say yes everyone. Next important function की बात करें, कंट्रोलर ऑफ क्रेडिट। हिंदुस्तान में क्रेडिट को कंट्रोल करने का काम भी RBI का है। इसका क्या मतलब है क्रेडिट कंट्रोल? अगर आप सोचिए कि फॉर एग्जांपल कि RBI ऐसी पॉलिसी निकाल दे या बैंक ऐसी पॉलिसी निकाल दे कि मात्र पाँच परसेंट या चार परसेंट में आप लोन ले लीजिए। अगर हमारे देश में लोन इतने सस्ते हो जाएं कि मात्र चार या पाँच प्रतिशत की दर पर आपको लोन मिलने लग जाए, तो लोग बड़ी संख्या में लोन लेंगे। इसे कहते हैं चीप मनी पॉलिसी, यानी कि सस्ती मुद्रा नीति, जिसके तहत बहुत ही कम ब्याज दर पर लोन लिया जा सकता है। और इससे होगा क्या कि लोग बड़े पैमाने पर लोन लेंगे, और बड़े पैमाने पर लोन लेंगे तो इससे क्या होगी, जो लिक्विडिटी होगी, लिक्विडिटी मतलब इकॉनमी में जो कैश है वो घटेगा या बढ़ेगा। इकॉनमी में कैश तेज़ी से बढ़ेगा, इकॉनमी में लिक्विडिटी तेज़ी से बढ़ेगी, लोगों के पास पैसा तेज़ी से बढ़ेगा, क्योंकि लोन लेना आसान है और लोन मिलेगा तो हमारे पास कैश होगा, हमारे पास कैश होगा लिक्विडिटी होगी तो क्या होगा, कैश ज़्यादा होने की वजह से डिमांड भी बढ़ेगी, लोग पैसा खर्च भी करेंगे, डिमांड भी बढ़ेगी, जिससे इन्फ्लेशन आएगा। तो RBI ये चाहेगा कि वो एक लिमिट तक ही क्रेडिट को एक्सपांशन होने देगा, यानी कि एक लिमिट तक ही देश में बड़े पैमाने पर आपको जो लिक्विडिटी है वो मिलेगी। उसके बाद RBI इसे कंट्रोल करना शुरू कर देगा। जब RBI को लगेगा कि इसकी वजह से महंगाई तेजी से बढ़ रही है तो RBI उसे कंट्रोल करेगा। कंट्रोल करने के लिए RBI क्या करेगा, मॉनेटरी पॉलिसी का इस्तेमाल करेगा और उससे ब्याज की दरों को कंट्रोल करेगा। ठीक है, by making frequent changes in monetary policy it ensures that the monetary system in the economy functions according to the nation's need and goals. जैसे कि मैंने आपसे कहा, हमारा अगला टॉपिक मॉनेटरी पॉलिसी ही है। मॉनेटरी पॉलिसी RBI की एक ऐसी पॉलिसी है जिसके माध्यम से RBI ये तय करता है या ये करने की कोशिश करता है कि इकोनॉमी में कैश, नकदी बहुत बढ़े ना और इकोनॉमी में कैश बहुत घटे ना। बहुत ज़्यादा कैश अगर इकोनॉमी में बढ़ गया, ज़्यादा कैश ज़्यादा डिमांड को इंक्रीज करेगा और ज़्यादा डिमांड होगी वस्तुओं की तो वस्तुओं की कीमतें बढ़ जाएंगी। हर उस चीज़ की कीमत बढ़ जाती है जिसकी मांग ज़्यादा होती है। तो यहाँ पर इसे कंट्रोल करना होता है। अगर यहाँ पर इकोनॉमी में कैश बहुत कम हो गया, लोगों के पास कैश ही नहीं है, पैसा ही नहीं है, लिक्विडिटी ही नहीं है, जेब में पैसा नहीं है, तो डिमांड ज़ीरो है और डिमांड ज़ीरो होने पर रिसेशन की सिचुएशन बनेगी, आर्थिक मंदी। डिमांड है ही नहीं तो वस्तुओं की जब डिमांड नहीं है तो फिर भी बेचना है तो कैसे बेचेंगे? 50% discount, buy one get one free, इस तरीके के ऑफर्स आपको चारों तरफ देखने को मिलेंगे क्योंकि अर्थव्यवस्था रिसेशन में आ चुकी है, यानी कि आर्थिक मंदी शुरू हो चुकी है। कितने लोगों को बात मेरी समझ में आ गई है? एक बार यस लिखकर मुझे कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा कि हाँ सर आपकी बात समझ में आ गई है, कोई दिक्कत नहीं, कोई समस्या नहीं। से यस एवरीवन। इसके अलावा हमारे देश में ऋण का अंतिम ऋणदाता RBI है, लेंडर ऑफ लास्ट रिसोर्ट। इसका हिंदी मतलब होता है ऋण का अंतिम ऋणदाता। भारत सरकार, banks, financial institutions, state governments, emergency के टाइम पर, क्राइसिस के टाइम पर, कोविड पेंडेमिक के टाइम पर अगर कहीं से बैंकों को पैसा नहीं मिल रहा है और कैश क्रंच है, तो ऐसी कंडीशन में हमारे देश में ऋण का, लोन का अंतिम ऋणदाता लास्ट रिसोर्ट RBI है। बात समझ में आ रही है? कोई मदद नहीं करेगा, हम मदद करेंगे। RBI के पास भी कैश नहीं है तो RBI एक्स्ट्रा करेंसी प्रिंट करेगा, जैसा कि कोविड पेंडेमिक के दौरान अमेरिका में हुआ कि एक्स्ट्रा करेंसी प्रिंट की गई, जिसकी वजह से करेंसी इन्फ्लेशन आ गई, क्योंकि ज़्यादा करेंसी प्रिंट होने से इकोनॉमी में करेंसी बढ़ गई।
उसकी मात्रा बढ़ गई, सप्लाई बढ़ गई, लिक्विडिटी इंक्रीज हो गई, डिमांड इंक्रीज हो गई, इन्फ्लेशन आ गई, जिसे अभी भी आ, अमेरिका कंट्रोल नहीं कर पाया है। तो बेसिकली देश में जो भी RBI से संबंधित इंस्टीट्यूशंस हैं उनके लिए ऋण का अंतिम ऋणदाता RBI ही है। रेगुलेटर तो RBI है ही। रेगुलेटर जो शब्द है ना, आप इसे ऐसे समझ सकते हो कि आपके घरों में सीलिंग फैन लगा होगा और उस सीलिंग फैन की स्पीड को कंट्रोल करने के लिए एक छोटी सी डिवाइस होती है जिसको आप वन टू थ्री फोर फाइव इस तरीके से आप क्या कर सकते हो, कंट्रोल करते हो। या फिर घर में अगर गैस सिलेंडर है तो उसमें आपने देखा होगा एक डिवाइस लगी होती है जो पाइप कनेक्टेड होती है आपकी गैस चूल्हे से, उसमें एक रेगुलेटर नाम की एक डिवाइस लगी होती है जिससे हम सिलेंडर की गैस को चूल्हे तक जाने को कंट्रोल कर सकते हैं। अगर हमने रेगुलेटर से बंद कर दिया तो गैस फिर आपकी आ, आ, जो आपका जो गैस चूल्हा है वहाँ तक नहीं जाएगी, राइट। तो रेगुलेटर का मतलब कंट्रोलर से होता है जो चीज़ों को कंट्रोल करता हो। अगर मैंने अपने सीलिंग फैन का रेगुलेटर पाँच पे कर दिया तो स्पीड बहुत बढ़ जाएगी, अगर मैंने वन पर कर दिया तो स्पीड कम हो जाएगी, राइट। तो यही RBI का काम है। RBI भी एक रेगुलेटर है जो कि बैंकिंग और फाइनेंशियल सेक्टर में मनी मार्केट में मनी मार्केट को कंट्रोल और रेगुलेट करता है, उसे नियंत्रित करता है, मनी की सप्लाई को कंट्रोल और रेगुलेट करता है। कभी मनी की सप्लाई को वो पाँच पर बढ़ा देता है जब ज़रूरत होती है, तो मनी की सप्लाई को पाँच पे बढ़ा देता है, फाइव पे, तो तेज़ी से मनी की सप्लाई होती है। और जब ज़रूरत है कि कंट्रोल करना है तो मनी की सप्लाई को वन पे ले आता है। बात समझ में आ गई? देन से यस एवरीवन कि हाँ सर यहाँ तक सारी चीज़ें क्लियर हैं। RBI की सब्सिडरीज की बात करें तो RBI की तीन सब्सिडरीज, सॉरी RBI की वर्तमान में पांच सब्सिडरी कंपनियां हैं, ठीक है। सब्सिडरी कंपनी का मतलब बेसिकली यहाँ पर यह होता है कि जिस पर कंट्रोल किसी दूसरी कंपनी का हो या पेरेंट कंपनी का हो। कैसे, ध्यान से समझिएगा। फॉर एग्जाम्पल यह है कंपनी ए, छोटी कंपनी है, और कंपनी ए की बात करें तो इस कंपनी को जो कैपिटल मिलती है, पूंजी मिलती है, खर्च करने के लिए पैसा मिलता है, वो कंपनी बी से मिलता है। तो कंपनी ए के सारे खर्चे फंडिंग कंपनी बी उठाती है, तो हम यहाँ पर कहेंगे कि कंपनी ए कंपनी बी की सब्सिडरी है। या फिर कंपनी ए का फंडिंग तो वो खुद ही कर लेती है, खर्चे तो अपने खुद ही उठा लेती है, लेकिन कंपनी ए का जो मैनेजमेंट है वो कंपनी बी मैनेज करती है। मतलब कंपनी ए के लिए सारे के सारे डिसीजन कंपनी बी लेती है, तो कहीं ना कहीं वो उसकी छत्र छाया में है। जिस तरीके से परिवार में एक बड़ा भाई होता है और एक छोटा भाई होता है, तो हमेशा मतलब मोस्टली केसेस में देखा जाता है कि छोटा भाई हमेशा बड़े भाई की छत्र छाया में रहता है। तो छोटा भाई जो आपका यहाँ पर होगा, ठीक है, जो यंगर ब्रदर होगा, छोटा भाई होगा, वो सब्सिडरी होगा और उसका जो बड़ा भाई होगा वो पेरेंट कंपनी होगा। बात समझ में आ रही है? देन से यस कि हाँ सर बात समझ में आ गई। तो RBI के अंडर में काम करने वाली फुल्ली ऑन्ड सब्सिडरीज कौन कौन सी हैं? फुल्ली ऑन्ड सब्सिडरीज का मतलब यह है कि 100 out of the 100% share holding इन कंपनियों में कंप्लीटली जो कैपिटल है वो RBI की है, और ऐसी कंपनियां हैं पांच।
आपको पांचों कंपनियों के नाम याद रखने हैं। Number one is deposit insurance and credit guarantee corporation, number two is Bharatiya reserve bank note Mudran private limited, number three is reserve bank information technology private limited that is called RABIT, number four Indian financial technology and allied services, और अभी लेटेस्ट जो इसमें ऐड हुई है नंबर पाँच, वो आपकी यहाँ पर बनती है reserve bank, reserve bank innovation hub. Reserve bank innovation hub, इसका हेडक्वार्टर बना है बेंगलुरु में। तो reserve bank innovation hub, this is the fifth subsidiary of RBI. पांचों की पांचों सब्सिडरीज के नेम आप सभी को याद करने हैं। एग्जाम में एक नंबर पर इनके नाम पूछे जा सकते हैं। आप पांच ऑप्शंस देकर आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि इनमें से कौन सी RBI की सब्सिडरी नहीं है। तो इसका स्क्रीनशॉट आप ले लीजिए, ठीक है। इनके बारे में आगे के चैप्टर्स में डिटेल में डिस्कशन करेंगे कि deposit insurance and credit guarantee corporation का काम क्या है। अभी ऐसा समझ लीजिए कि इस कंपनी का काम जो भी पैसा आपका बैंकों में जमा होता है उसे सुरक्षित रखना और उसका जो इंश्योरेंस होता है वो डीआईसीजीसी के द्वारा होता है। RBI के लिए करेंसी प्रिंट करने का काम भारतीय रिजर्व बैंक नोट मुद्रण प्राइवेट लिमिटेड का है। RBI के जो भी टेक्नोलॉजी रिलेटेड प्रोडक्ट्स होते हैं या सर्विसेज होती हैं उनके लिए ये कंपनी काम करती है। सर्विसेज के लिए आईटी सेक्टर में ये कंपनी है। और नए नए इनोवेशन जैसे कि वर्चुअल करेंसी, डिजिटल करेंसी की बैंकिंग सेक्टर में और किस किस तरीके के इनोवेशंस हो सकते हैं उसके लिए रिजर्व बैंक इनोवेशन हब आपका यहाँ पर काम करता है। क्लियर है मेरी बात? अगर आप डिफेंस एग्जामिनेशंस की तैयारी कर रहे हैं तो एप्लीकेशन पर डिफेंस एग्जामिनेशंस को टारगेट करते हुए बैच भी आपका आठ मई से शुरू हुआ है। आप ये बैच भी वहाँ पर ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। एक और चीज़ याद रखिएगा एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से कि जो नेशनल हाउसिंग बैंक है ये अब भारत सरकार के अंडर में आता है, ना कि RBI के अंडर में। पहले न, जो आपका नेशनल हाउसिंग बैंक था ये बेसिकली एक डेवलपमेंट बैंक है, इसका हेडक्वार्टर आपका न्यू दिल्ली में मौजूद है। पहले ये RBI की ही सब्सिडरी थी, याद रखना है। पहले किसकी सब्सिडरी थी? ये पहले RBI की सब्सिडरी थी, बट अब ये फुल्ली ऑन सब्सिडरी है। हंड्रेड परसेंट शेयर होल्डिंग इसकी किसके पास है? भारत सरकार के पास है। तो अब NHB national housing bank headquarter located in New Delhi, ये आपका अब भारत सरकार की सब्सिडरी है या भारत सरकार के अंडर में काम करती है, ना कि RBI के। अब RBI का जो टोटल चैप्टर आपका यहाँ पर कंप्लीट हुआ है, इसकी प्रैक्टिस कैसे की जाए, तो चलिए एक बार जल्दी से देखते हैं कि फटाफट से इसकी प्रैक्टिस कैसे करनी है, ठीक है, और कैसे आपको Embibe एप्लीकेशन पर जाना है और कहाँ से आप इसकी प्रैक्टिस करेंगे, ठीक है। यहाँ तक का चैप्टर और यहाँ तक का डिस्कशन अगर आप सभी को पसंद आया हो देन से यस, और सारी चीज़ें क्लियर रही हो तो एक बार यस लिखकर मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। अब आप प्रैक्टिस कैसे करेंगे? प्रैक्टिस करने के लिए सिंपल है कि आपको आपका टारगेट यहाँ पर सेट करना है, तो गोल आपको यहाँ पर सिलेक्ट करना है, Embibe एप्लीकेशन पर आना है। जो लोग नए हैं मैं उनके लिए बता रहा हूँ, बैंकिंग वाले टैब पर आपको टिक करना है। यहाँ पर जैसे आपने टिक किया तो ठीक है, बैंकिंग वाला गोल आपने यहाँ पर सिलेक्ट कर लिया है।
बैंकिंग वाला गोल सिलेक्ट करने के बाद फिर आपको एग्जाम सेलेक्ट करना होगा। तो अभी मेंस की अगर मैं बात करूं तो सबसे करीब मेंस का एग्जाम है IBPS RRB officer scale one mains. तो इस पर आप यहाँ पर टिक करेंगे, लैंग्वेज पर आप लोग यहाँ पर टिक करेंगे। उसके बाद अब Embibe एप्लीकेशन आपके गोल के हिसाब से सेट हो गई है। प्रैक्टिस करने के लिए आपको क्या करना है, प्रैक्टिस वाले टैब पर आपको क्लिक करना है। प्रैक्टिस वाले टैब पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर सारे सब्जेक्ट्स के लिए यहाँ पर प्रैक्टिस मटेरियल मिल जाएगा। और फॉर एग्जाम्पल अगर आप general awareness के लिए प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो जीए वाले टैब पर आप क्लिक करेंगे, जहां पर आपको पहले नंबर पर तो Embibe की बिग बुक मिल जाएगी। इसके अलावा आप Indian economy chapter wise, international economy, organisation, personalities, banking and financial awareness, आप इस तरीके से टॉपिक वाइज प्रैक्टिस भी कर सकते हैं। तो फॉर एग्जाम्पल अगर आपको यहाँ पर Embibe की बिग बुक पर अगर आप क्लिक करते हैं तो आप इस टॉपिक से रिलेटेड चीज़ों को आसानी से फाइंड आउट कर पाएंगे। फॉर एग्जाम्पल बैंकिंग अफेयर्स में आप यहाँ पर प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो बैंकिंग अफेयर्स पर क्लिक करके आपको ये सारी की सारी चीज़ें, RBI एंड Monetary Policy, आपने इस पर यहाँ पर क्लिक किया क्योंकि RBI वाला टॉपिक हमारा कंप्लीट हो चुका है तो हम RBI के ऊपर प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो आसानी से आपको यहाँ पर टॉपिक वाइज क्विज मिल जाएगा और आप वहाँ पर जाकर अपना टॉपिक वाइज क्विज ज़रूर दीजिएगा, प्रैक्टिस ज़रूर कीजिएगा। इसके अलावा आप बुक्स के माध्यम से भी प्रैक्टिस कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर हम बात करें general awareness की तो यहाँ पर जाकर आप क्या कर सकते हैं कि बैंकिंग एंड फाइनेंशियल अवेयरनेस, ठीक है, तो यहाँ पर जाकर आप Indian banking sector, insurance sector, RBI and monetary policy, Indian banking sector वाला टॉपिक भी हमारा हो चुका है तो हम उसकी प्रैक्टिस करना चाहें तो इस टॉपिक पे आकर हम उसकी प्रैक्टिस भी कर सकते हैं। ठीक है, तो इस तरीके से आपको यहाँ पर Embibe एप्लीकेशन पर प्रैक्टिस के लिए बहुत सारा ई मटेरियल मिल जाएगा। इस ई मटेरियल का लाभ उठाइए, प्रैक्टिस पर जाइए, प्रैक्टिस कीजिए, प्रैक्टिस में आप बेहतर हो जाएंगे। देन आप प्रॉपर एक मॉक टेस्ट दे सकते हैं। टेस्ट वाले टैब पर क्लिक करके अचीव जर्नी पर क्लिक ज़रूर करके देखते रहिएगा समय समय पर अपनी परफॉर्मेंस को। क्लियर है मेरी बात? समय समय पर आप अपनी परफॉर्मेंस चेक कर सकते हैं कि आपने कितना सीखा, कितना जाना, कितने टेस्ट दे दिए हैं, कहाँ पर आप कितना बेहतर प्रदर्शन कर पा रहे हैं, कहाँ पर आप अपना अच्छा प्रदर्शन नहीं कर पा रहे हैं, ठीक है, किन सब्जेक्ट्स में वीक हैं, किन टॉपिक्स में वीक हैं। तो अचीव जर्नी आपको आपका पूरा कंप्लीट एनालिसिस देगी। अगली क्लास कल होगी, ठीक है, यानी कि सिक्सटीन्थ ऑफ मई को शाम चार बजे, और कल का टॉपिक होगा आपका मॉनेटरी पॉलिसी का। तो चलिए मैं कल का टॉपिक आपको एक बार दिखा देता हूँ कि कल हम किस टॉपिक को यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। ओके, तो हमारा RBI वाला टॉपिक यहाँ पर कंप्लीट हो जाता है। अभी मॉनेटरी पॉलिसी का चैप्टर हमारा बाकी यहाँ पर रहेगा। तो आज की क्लास में हमने सब कुछ कंप्लीट कर लिया दोनों पार्ट में, हिस्ट्री ऑफ RBI, RBI की पूरी हिस्ट्री, RBI का मैनेजमेंट, RBI की पावर्स, RBI के सभी फंक्शंस और RBI की सब्सिडरीज।